सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PJ LAKSHYA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, ESIC, DSSB, NORCET, BHU, CHO सभी के लिए जो है मैराथन क्लास नंबर 20। जी हाँ, आज अपने जो है जो, अ, हमेशा 2 बजे क्लास होती है, आज 2 बज चुके हैं अभी, उसका 20वां पार्ट है, उसको अपन ने जो है मैराथन क्लास, अ, जो है रखी है इस अवसर पर जब 20वां एपिसोड आ रहा है। एग्जाम से related, exam oriented 100 question deal करेंगे, जिसमें 100 में सभी राशनल मिलाकर 500 क्वेश्चन डील कर लेंगे। अब की बार सिलेक्शन से और मेगा टेस्ट है, यानी कि ये जो marathon class with mega test अपना एनालिसिस जरूर करें। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, अपनी एक कॉपी और पेन अपने पास में ले लीजिएगा। जी हाँ, और साथ ही साथ मैं जितने क्वेश्चन करवा रहा हूँ 100 क्वेश्चन में से आपके कितने सही होंगे ये हमें लास्ट में क्लास में बता देना है, ठीक है। तो सारे लोग एक बार जुड़ जाइएगा, जितने भी साथी है शेयर कर दीजिएगा वीडियो को अपने दोस्तों को, ताकि वो सारे लोग जो है इस मैराथन क्लास का फ़ायदा उठा सके। आप सब लोगों के लिए हमारी टीम के द्वारा एक शानदार क्लास का आयोजन जो है हो रहा है। एक क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि एग्जाम में, अ, सीधे आने लायक होंगे, ठीक है। तो आप पूरा जो है वीडियो अवश्य देखें, पूरी क्लास ज़रूर देखें, लंबी क्लास चलेगी, मैराथन क्लास का मतलब यही होता है। और ये जो है ऐसा किसी ने नहीं किया होगा आज तक। जी हाँ, बहुत सारे लोग हमारे, अ, जो है यूट्यूब चैनल के नाम पर अब क्लासेज लेने शुरू कर दिए। कुछ लोगों ने जो है लक्ष्य बैच, कुछ LAKSHYA CLASSES, यानी कि बस आपको PJ LAKSHYA CLASSES YouTube channel का नाम याद रखना है सिर्फ और सिर्फ, जहां पर एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी, ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल की सभी भर्तियों की अपडेट के साथ साथ हम फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं। ज्वाइन वाला बटन दबा देना जब अब यूट्यूब, अ, जो अभी हमारा PJ LAKSHYA CLASSES आ रहा है उसके पास में मात्र 29 रुपये में पर मंथ में आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर एक्स्ट्रा एडिशनल जानकारी आपको मिलेगी। जी हाँ, एक बार सारे लोग जितने भी जुड़े हैं क्लास कहाँ से देख रहे हैं एक बार फटाफट से आंसर दीजिएगा मुझे। ये 20वीं क्लास है, 19 क्लासेज जो पीछे पड़ी है वो भी आप बाद में देख लेना, लेकिन आज जो मैराथन क्लास है आपकी नज़र नहीं हटनी चाहिए। कॉपी और पेन में जो है साथ में लेकर बैठ जाओ और 100 के 100 क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में भी देने हैं ताकि हम भी एनालिसिस कर सकें कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, ठीक है। लास्ट में आप शेयर कर देना कि आपके जो है 100 में से कितने क्वेश्चन सही हुए। आज का जो है पेपर ही आपको डिसाइड कर देगा कि आप जो है एग्जाम के लिए कितने प्रिपेयर्ड है, ठीक है। ये क्लासेज जो है अब आपके एग्जाम तक चलेगी, जो ESIC, DSSB, NORCET, BHU, CHO, BHU तो आ गई गई है, नज़दीकी है, तो सभी एग्जाम तक चलेगी। तो आप लगातार जुड़े रहना हमेशा 2 बजे हमारे साथ। और, अ, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Facebook page PJ LAKSHYA CLASSES में हमें फॉलो करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर फेसबुक पे जाएं PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन करें। आज की पेपर की पूरी पीडीएफ भी हम देंगे आपको telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES में। एक बार सारे लोग शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, जितने भी साथी जुड़े कहाँ से क्लास देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। जी हाँ, वेरी गुड आफ्टरनून सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जितने भी साथी जुड़े हैं, एक बार शेयर करते हुए और अपने आप को कॉन्फिडेंट करते हुए शुरू से लेकर अंत तक पूरी क्लास जरूर देखें। मैं शुरू करने जा रहा हूं, उससे पहले आप अपनी कॉपी और कलम को जो है पास में रखिएगा और खुद का एनालिसिस करिएगा, लास्ट में बताइएगा कितना क्वेश्चन सही हो रहा है। जी हाँ, marathon class with mega test ऐसा आज तक किसी ने नहीं किया होगा, ठीक है। आपकी तैयारी का एनालिसिस हम करवा रहे हैं। चलिए अपन शुरू करते हैं आज के पेपर का सॉल्यूशन, ठीक है।
चलिए आज का जो है पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। उससे पहले जो है आप सभी को बता दूं, ये जो एग्जाम्स है ना ऑल इंडिया की, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की हो चाहे, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, तो आप क्लास को स्किप वगैरह ना करें। पहला क्वेश्चन आपके सामने, anaphylactic shock is treated with which of the following drug. Anaphylactic shock जो है वो किसके थ्रू, किस ड्रग के थ्रू जो है आप, अ, उसको ट्रीट करेंगे? एड्रीनेलिन, जिसको अपन कह सकते हैं, अ, एपिनेफ्रिन, उसके अलावा प्रोपेनोलोल, एनालाप्रिल, डिजॉक्सिन। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन है। और सारे लोग जो है अपनी कॉपी में जो है पास में लेकर बैठना, फाइव स्टार क्वेश्चन है। स्क्रीनशॉट हर एक क्वेश्चन का ले लेना, ठीक है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा हर एक क्वेश्चन में जो भी एग्जाम में आने लायक है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लेना। नोट्स तो अपन क्लास खत्म होने के बाद में आप बता-, बना लेना, लेकिन अभी जो है आपको क्वेश्चन नंबर लगा देना एक दो तीन सारे ऐसे सौ तक, और इसमें अपना आंसर लिख देना, मतलब जो आप अपने हिसाब से आंसर लिखते हो, फिर मैं जो सही आंसर बताता हूँ वो आप पीछे लिख देना, ठीक है। फिर जो है आप एनालिसिस करना कि कितने आंसर मिलान खा रहे हैं एक दूसरे से, और वो सौ में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं बता दी। फटाफट से सारे लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या जाने वाला, अपनी कॉपी में उतार लीजिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, एनाफाइलैक्टिक शॉक जो होता है वो किसके थ्रू ट्रीट किया जाता है, किस दवाई से ट्रीट किया जाता है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। और ये सही आंसर सभी के एकदम सही करेक्ट आंसर आ रहे हैं, एड्रीनालिन, ठीक है। अगला question, continuous bubbling in the water seal chest drainage is considered है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। कंटिन्यूसली जो है बबलिंग हो रही है water seal chest drainage, uh, system में, तो ये जो है, अ, किसको कंसीडर कर दिए, किसकी फाइंडिंग है, ठीक है। नॉर्मल फाइंडिंग है क्या ये, सर्जिकल एम्फाइसीमा है क्या, एयर लीकेज इन सिस्टम है क्या, या चेस्ट ड्रेन इज आउट है। बहुत बढ़िया, तो इनमें से चार में से आपको ए बी सी डी में आंसर देना है। बहुत बढ़िया, continuous bubbling in water seal chest drainage is considered as, तो बहुत ही सभी के सही आंसर आने चाहिए। नॉर्मल फाइंडिंग है क्या ये, सर्जिकल एम्फाइसीमा है, एयर लीकेज इन सिस्टम है, या फिर जो है चेस्ट ड्रेनेज आउट है, ठीक है, आउट हो गया है क्या चेस्ट ड्रेनेज सिस्टम। बहुत बढ़िया, सभी के एकदम करेक्ट आंसर आ रहे हैं। एयर लीकेज सिस्टम है, एयर लीकेज हो गया है सिस्टम में, ठीक है, जो आपके चेस्ट ड्रेनेज सिस्टम है उसमें एयर लीकेज होगा तो आपको कंटिन्यूस बबलिंग नजर आएगी, ठीक है, वाटर में। अगला question, question number third, the nurse is teaching the client taking cyclosporine after renal transplantation, ठीक है, साइक्लोस्पोरिन लेने को कहती है किसके बाद, रीनल ट्रांसप्लांटेशन के बाद में, ठीक है। की medicine information, the nurse tell the client, uh, to be specially alert for. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नर्स जो है एक पेशेंट है उसको साइक्लोस्पोरिन लेने को कहती है, क-, कब लेने को कहती है, जब रीनल ट्रांसप्लांटेशन हो गया, ठीक है, अ, रीनल प्लांट अबाउट की मेडिकेशन, यानी कि वो की मेडिकेशन इन्फॉर्मेशन के रूप में नर्स जो है क्लाइंट को स्पेशली अलर्ट रहने को किसको कहते हैं, sign of infection, hypotension, GI disturbance या हेयर लॉस। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। रीनल ट्रांसप्लांटेशन हो गया है वहाँ पर, तो वहाँ पर जो है रिस्क ऑफ इन्फेक्शन रहेगी। सभी के कितने लोगों के सही आंसर आ रहे हैं बता दीजिएगा, सारे लोग कमेंट बॉक्स में बताइए एक बार, सारे लोग जितने भी है।
एक बार जितने भी लोग जुड़े हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अब जो है अब क्लास तो शुरू हो गई, एक बार शेयर आप जरूर कर लीजिएगा। अभी इनिशियल फेज में क्लास, पेन और कॉपी लेके साथ में बैठना और खुद का एनालिसिस करना, ठीक है। Marathon class with mega test है, तो आपके सौ में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं वो हमें लास्ट में जो है कमेंट बॉक्स में बताना है। हमेशा दो बजे क्लास होती है, आपको जरूर जुड़ना है। PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पे हमें फॉलो करना है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES पे जरूर जो है आप जुड़ जाइएगा। एक बार वीडियो को सारे लोग लाइक करते हुए इसका जो है क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सभी के सही आंसर ए आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो है साइन ऑफ इन्फेक्शन के लिए जो है उसको स्पेशली अलर्ट रहना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, एक client has been diagnosed with pernicious anaemia. Pernicious anaemia जो है उसमें वो डायग्नोसिस है एक क्लाइंट का। In planning care for the client a nurse anticipate that the client will be treated with. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। किसी पेशेंट को जो है परनीशियस एनीमिया है, परनीशियस एनीमिया विटामिन बी बारह की कमी से होती है, ठीक है, विटामिन बी बारह की कमी से होता है। ये एक मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया होता है। ये सारी चीज़ें आप जो है स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। तो इसमें ट्रीट किसके साथ में किया जाएगा? थायमिन जो कि बी वन है, विटामिन बी वन का नाम थायमिन, आयरन विटामिन बी बारह या फॉलिक एसिड, फॉलिक एसिड को विटामिन बी नाइन कहते हैं, जिसके कमी से जो है बच्चों में एन टी डी यानी कि न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है, ठीक है। बहुत बढ़िया। फॉलिक एसिड को फॉलेट भी कहा जाता है। और विटामिन बी बारह का अन्य नाम जो है वो साइनोकोबालामिन है, ठीक है। यहाँ पर बी बारह की जगह यदि साइनोकोबालामिन आता तो वो भी सही था, साइनोकोबालामिन, कोबाल्ट इसमें पाया जाता है। पूछा जाता है हर बार क्वेश्चन जो है कौन से विटामिन में कोबाल्ट आयन पाया जाता है, तो सही आंसर आपके जाता है विटामिन बी बारह। इसका आंसर दीजिएगा जितने भी साथी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक करते हुए इसका आंसर दो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। किसी को परनीशियस एनीमिया है तो अपन क्या देंगे, विटामिन बी बारह का इंजेक्शन देंगे और क्या देंगे, ठीक है। विटामिन बी बारह की कमी से हो रहा है। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहा है। Question number five, A 21-year-old woman is being treated for the injuries sustained in an automobile accident. बहुत बढ़िया क्वेश्चन। एक 21 साल की वुमेन है, वो ट्रीट की जा रही है, इंजरी जो है सस्टेंड हुई है किसमें, ऑटोमोबाइल एक्सीडेंट में, ठीक है। The patient has central venous pressure, CVP लगा हुआ है लाइन, ठीक है, सीवीपी लाइन लगी हुई है सेंट्रल वीनस प्रेशर की। The nurse recognise that CVP measurement reflect. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सीवीपी जो है किसका मेजरमेंट करेगी, ये आपको पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। सीवीपी सीधे आप जो है कौन सा आंसर देंगे, cardiac output, pressure in the left ventricle, pressure in the right atrium, pressure in the pulmonary artery. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। सीवीपी किसका मेजरमेंट है, सेंट्रल वीनस प्रेशर, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, सारे लोग इसका आंसर दीजिएगा, फाइव स्टार क्वेश्चन लगा दीजिएगा। सीवीपी के थ्रू अपन जो है राइट एट्रियम के प्रेशर का जो है एनालिसिस करते हैं, मेजरमेंट करते हैं। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहे हैं। कॉपी में अपने उतारते जाना, ठीक है, आंसर साथ ही साथ। जितने भी साथी नए जुड़े एक बार वीडियो को लाइक करते हुए शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज मैराथन क्लास है क्योंकि बीसवीं क्लास आज जो है अपन कंटिन्यूस ले रहे हैं। क्लासेज ऑल इंडिया की नर्सिंग की सभी भर्तियों की जो है एग्जाम तक एकदम कंटिन्यू चलेगी और सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली क्लासेज है।
अभी आपको जो है अपनी कॉपी और पेन में को साथ में लेकर और जो है इस प्रकार से आपको जो है बना लेना है। पोर्शन में आपको बता देता हूँ, क्वेश्चन नंबर इधर लगा देना, जैसे एक दो तीन, और आपका मतलब मी और यहाँ पर सर, ठीक है। तो आपका जो आंसर है जैसे ए लिखा है, मैंने ए बता दिया तो ये दोनों आपको मिलान हो गए, एकदम करेक्ट आंसर हो गया ये। और यदि यहाँ पर जो आप बी बताते हो, मैं सी बता देता हूँ, सही आंसर सी होता है, तो आपको यहाँ पर ऐसे लगा देना है। इस हिसाब से आपको एनालिसिस करना है कि आपके जो है कितने सही हो रहे हैं सौ में से। बिल्कुल सही आंसर जो है आपके प्रेशर ऑफ राइट एट्रियम, ठीक है, सीवीपी के through pressure of right atrium को अपन जो है मेजरमेंट करते हैं। Question number six, the client has undergone a thyroidectomy, यानी थायराइड की जो है सर्जरी हुई, थायराइडेक्टमी हुई है। The nurse monitor for the sign of damage to the parathyroid gland post operatively. Nurse जो है मॉनिटर करती है साइन, किसके साइन है कि डैमेज हो गई है parathyroid gland post operatively, operation के बाद। Which of the following would indicate damage to the parathyroid, यानी कि नर्स जो है वो कहती है कि पैराथायराइड जो है वो डैमेज हो गई है, लेकिन उसको कैसे पता चला, ठीक है। Hoarseness of voice, tingling around the mouth, respiratory distress, muscular spasm. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में लास्ट में उतार लेना, ठीक है। जितने भी साथी जुड़े हैं, कहाँ से क्लास देख रहे हैं एक बार बता दीजिए मुझे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो होर्सनेस नहीं होगी और रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का कोई मतलब नहीं है, मस्कुलर स्पाज्म इसमें नहीं होता है, टिंगलिंग होगा माउथ के चारों ओर, ठीक है, टिंगलिंग अराउंड द माउथ. तो इस कंडीशन में अपन कह देंगे हाँ कि इसकी पैराथायराइड ग्लैंड भी जो है आपके डैमेज हो चुकी है। Question number seven, after experiencing a transient ischemic attack, ठीक है, ट्रांजिएंट इस्चेमिक अटैक हुआ है, client is prescribed aspirin, aspirin उसको जो है प्रेस्क्राइब की जाती है hundred M G by mouth daily, हमेशा जो है hundred M G by per oral जिसको कहते हैं अपन, बाई माउथ लेनी है। The nurse should teach the client that is medication has been prescribed हो, यानी कि ये जो है नर्स उसको बताएगी कि मेडिकेशन जो है किस काम आती है, क्यों प्रेस्क्राइब की गई है, तो वो आपको बताना है, ठीक है। तो आप एज ए नर्स क्या बताने वाले हैं, वहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर बनना आपको E S I C, NORCET, D S S B, P G I, C H O, B H U सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्लास है। हमेशा दो बजे होती है, आज बीसवीं क्लास है, आज जो है मेगा क्लास है, उसके बाद पचासवीं क्लास जो होगी वो बहुत ज़्यादा मेगा जो है आपकी marathon class with mega test होगी। कंट्रोल हेडेक, क्या एस्प्रिन हेडेक को कंट्रोल करने के लिए दी जाती है? Enhance immune response, prevent intracranial bleeding, decrease platelet aggregation. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। तो एस्प्रिन हंड्रेड एम जी जो है आपको किसको दी जा रही है, ट्रांजिएंट इसमें इस्चेमिक अटैक वाले पेशेंट को, तो क्यों दी जाती है, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी लोग एक बार आंसर करेंगे, जितने भी साथी जुड़े पचास साठ लोग एक बार वीडियो को लाइक करते हुए आंसर दो इसका। बहुत बढ़िया। तो एस्प्रिन आपको सभी को पता होगा कि प्लेटलेट के एग्रीगेशन को रोकती है, ठीक है, प्लेटलेट को जमने से रोकती है जिससे कि थक्का नहीं बने। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहे हैं डी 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 डी, ठीक है। अपना एनालिसिस करते जाना, आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं सौ में से, वो भी हमें लास्ट में बताना, ठीक है।
The 70 year old client is confined to her bed due to advance Parkinson disease. बहुत बढ़िया, एक 70 साल का जो है, अ, पेशेंट है, confined to her bed due to advance Parkinson, उसको एडवांस पार्किंसन डिजीज हो गई है। Which nursing diagnosis take the highest priority for the client with Parkinson crisis. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पार्किंसन क्राइसिस में जो है आपकी सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला जो है नर्सिंग एक्शन कौन सा, ये पूछा है। Postural hypotension, ineffective airway clearance, ineffective urine, urinary elimination, risk of injury. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, 5 स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। एक बार सारे लोग इसको जो है अपनी कॉपी में छाप लेना, लास्ट में सभी लोग जो है कॉपी पेन को साथ में लेके बहना, एक टेस्ट की तरह लेना इस क्लास को, ठीक है। ये आपका जो है एग्जाम से पहले वाला एग्जाम है, बहुत ही शानदार क्लास रहे। बिल्कुल पोस्चरल हाइपोटेंशन का इसका कोई मतलब नहीं है, यूरिनरी एलिमिनेशन या रिस्क ऑफ इंजरी नहीं है। यहाँ पर सही आंसर आपके जो जाने वाला है वो जाने वाला इनइफेक्टिव एयरवे क्लियरेंस, ठीक है। पार्किंसन डिजीज जो है क्राइसिस होता है उस समय सबसे पहले कोई भी पेशेंट होता है ना, चाहे इंजरी का हो चाहे किसी और चीज़ का हो, उसमें इनइफेक्टिव एयरवे क्लियरेंस को अपन को चेक करना होता है, क्योंकि एयरवे यही जो है सांस है तो आस है, ठीक है। इसका मतलब जो है सांस है तो आस है, इसलिए अपन जो है उसकी सांस को ही, अ, जो है, अ, मेंटेनेंस के लिए अपन उसको एयरवे को क्लीन करते हैं। Next question, question number 9, A nurse is caring for a client who has tracheostomy tube and is undergoing mechanical ventilation. The nurse can help prevent tracheal dilation, a complication of tracheostomy tube placement by. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक पेशेंट है जिसमें ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब लगी हुई है, अंडरगोइंग मैकेनिकल वेंटिलेशन में, ठीक है, वो मैकेनिकल वेंटिलेशन में the nurse can help prevent the tracheal dilation. Nurse को जो है, अ, ट्रैकियल डायलेशन को रोकना है, एक कॉम्प्लिकेशन ऑफ ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कैसे रोकेगी, ठीक है। Suctioning the tracheostomy tube frequently, frequently जो है उसकी सक्शन करना होगा। Using a cuff tracheostomy tube, cuff वाली जो है आगे कफ लगा हुआ ट्रैकियोस्टोमी ट्यूब लेना। Using the minimal leak technique and keeping cuff pressure less than 25 C M H two O, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Keeping the tracheostomy tube plugged, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यानी कि कफ्ड है या प्लग्ड है, ये दो तो आपके जो है नहीं होंगे, ठीक है। अगला जो आपके जो है मिनिमल लीक टेक्निक और कीपिंग प्रेशर जो है 25 से कम रखेंगे तो वहाँ पर जो है आपके डायलेशन होने की संभावना नहीं बनेगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन, सारे लोग आंसर दीजिएगा, मैंने बता दिया इसका आंसर तो वेरी गुड। सभी के एक मुश्त सही जवाब आने चाहिए। कहाँ से क्लास देख रहे हैं एक बार बता दीजिए कि मुझे 19 क्लासेज आपने देखी कि नहीं देखी, पुरानी देख लेना। इस बार सारी एग्जाम पार करेंगे, बस आपको जो है हमेशा 2 बजे हमारे साथ जुड़ना है। वैसे हम 1 घंटे से कम की क्लास लेते हैं, हमेशा आपको जो है 30-40 क्वेश्चन 50 क्वेश्चन तक डील करवाते हैं, लेकिन आज की जो मैराथन क्लास है वो विद मेगा टेस्ट है, मतलब आपका जो है खुद का एनालिसिस करवाने वाले हम, तो आपको जो है बस अपनी पेन और कॉपी साथ में लेकर जुड़ना है और एनालिसिस करते जाना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। बहुत बढ़िया, सभी के एक, एकदम सही आंसर है, सी आंसर इज करेक्ट। आपको उसमें क्या करना, मिनिमल लीक टेक्निक का यूज़ करना है और keep the cuff pressure, cuff का जो प्रेशर है वो लेस देन 25 रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में छाप लेना बाद में, ठीक है।
Question number ten, a client who just received a diagnosis of hepatitis A, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। हेपेटाइटिस ए का जो है उसमें डायग्नोसिस पाया गया, how can I get gotten this disease. Patient पूछता है कि ये मेरे को बीमारी हुई कैसे, तो नर्स का जो है बेस्ट रिस्पॉन्स क्या होगा, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो है दिमाग वाले बंदे ही कर पाएँगे कि हाँ दिमाग जिनका फटाफट चलता है ना वो कर पाएँगे, ठीक है। सारे दिमाग तो सभी के पास है, लेकिन जिनका वाकई चलता है। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, हेपेटाइटिस ए जो होता है फीको ओरल रूट से फैलता है, ठीक है, फीको ओरल रूट से। इसको वायरल हेपेटाइटिस भी कहते हैं। फीको ओरल रूट मतलब भोजन और पानी से फैलता है, ठीक है। यहाँ पर जो है नर्स क्या कहे, you could have contracted this by using IV drug. क्या, अ, नर्स उसको कहती है कि उस, आपने जो है ये आईवी ड्रग के थ्रू लिया है। You must have received infected blood, blood transfusion, blood transfusion से इसको आपको ये बीमारी हुई है। You contract, uh, this by the engaging in, uh, unprotected sex, क्या अनप्रोटेक्टेड सेक्स से हुई है, या you may have eaten contaminated food. बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आपने कंटामिनेटेड फूड खाया है। आईवी ड्रग से जो है आपके हेपेटाइटिस बी होने के चांसेस है, ठीक है, हेपेटाइटिस बी हो सकता है। पोस्ट ट्रांसफ्यूजन से आपके जो है हेपेटाइटिस सी होता है, कंफर्म लिख लेना। ये सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, ये सारी चीज़ें एग्जाम में आई हुई है और आने लायक है, ठीक है। ये एम्स का बठिंडा में जो है नर्सिंग ऑफिसर पेपर है उसमें भी आया हुआ है। और अनप्रोटेक्टेड सेक्स की बात करें तो उससे आपके होगा हेपेटाइटिस बी, जिसको अपन जो है, अ, हेपेटाइटिस बी के नाम से जानते हैं। और कंटामिनेटेड फूड से, अ, या फिर वाटर से जो होगा वो आगा आपके हेपेटाइटिस ए। बहुत अच्छा, सभी के सही आंसर आ रहे हैं डी डी डी, ठीक है। तो hepatitis A is, uh, uh, can diagnose that contaminated food, ठीक है। कंटामिनेटेड फूड के थ्रू आपको ये जो हुआ है ये डायग्नोसिस आपको जो हेपेटाइटिस बी में फाइंडिंग मिल सकता है। बहुत बढ़िया। तो आपके दस में से कितने क्वेश्चन राइट हुए सारे लोग एक बार जितने भी साथी जुड़े हैं, वेरी गुड, छः सात। तो आपके हिसाब से आपके जो है दस क्वेश्चन में से कितने सही हुए हमें बता दीजिएगा। ये एक marathon class with mega test है, ठीक है। तो आपको जो है अपनी पेन कॉपी साथ में लेकर, अ, जो है बैठना है और टेस्ट के रूप में इसको लेना। सौ में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं लास्ट में आपको कमेंट बॉक्स में बताना। एक बार सारे लोग जितने भी जुड़े हैं सभी का आभार, जितने साथी नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूट्यूब चैनल को। एक बार वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर देना। इस चैनल पर आपको ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल की सभी भर्तियों की अपडेट के साथ साथ फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करवाना है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लेना PJ LAKSHYA CLASSES के नाम से, और Facebook page PJ LAKSHYA CLASSES पे हमें जरूर जरूर फॉलो कर लेना, जहां पर आपको इंपॉर्टेंट जानकारी मिलेगी। अगला question, oral polio vaccine under pulse polio immunization programme is given to children with age. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। पूछा गया है पीपीआई के तहत आपको ओपीवी जो देते हैं ना, ये एक ओपीवी एक ये याद रखना कि लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन है, लाइव वैक्सीन है, ठीक है। जबकि जो आईपीवी होती है वो आपकी होती है, अ, किल्ड वैक्सीन। ये दो चीज़ें भी आपको याद रखनी इंपॉर्टेंट है। तो ओपीवी जो है कितने साल तक दी जाती है, ये तो चलो बाएं हाथ का खेल आप सभी को मुझे बताएं। तो आप सारे लोग एक बार बताइए, up to one year, up to three year, up to five year, up to seven year, कितने ईयर तक देते हैं सारे लोग जो है कमेंट बॉक्स में बता देना मेरे को। जितने भी साथी है, अ, सत्तर लोग जुड़े हैं, सभी को बताना है इसका आंसर क्या है, ठीक है। बहुत बढ़िया। तो अप टू फाइव ईयर बिल्कुल सभी के सी आंसर आ रहे हैं और ये क्वेश्चन तो आपको सही हो ही गया होगा, ठीक है। Question number twelve, which instruction should the nurse given to patient who is going to have a chest tube removed. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है।
एक क्या इंस्ट्रक्शन देगी एक नर्स उस पेशेंट को जिसमें अब जो है चेस्ट ट्यूब लगी हुई उसको अपन रिमूव करने जा रहे हैं। Hyper ventilate just before the tube is removed, tube निकालने से पहले उसको हाइपर वेंटिलेट करेंगे, ज़्यादा ऑक्सीजन देंगे। Inhale as a tube being pulled out, जब भी पुल्ड आउट करते हैं अपन ट्यूब को तो उसको इनहेल करना, साथ ही साथ जो है सांस को अंदर लेना है। Take a deep breath and hold it, एक लंबी सांस लेके उसको रोक लेना है। अवॉइड द वल्सल मैन्यूअर, ठीक है, तो वल्सल मैन्यूअर जो होता है, वल्सल मैन्यूअर, उसको जो है अवॉइड करना है। तो इसमें से कौन सा सही आंसर है, फटाफट से आंसर दीजिएगा जब भी आप चेस्ट ट्यूब रिमूव करते हो। यदि आपने हॉस्पिटल में काम किया होगा तो आपको ये पता होगा हंड्रेड परसेंट शानदार क्वेश्चन है, एक फाइव स्टार क्वेश्चन, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, मैं इसका आंसर बता देता हूँ। बहुत बढ़िया, सभी की एकदम करेक्ट आंसर आ रहा है। Take a deep breath and hold it. तो जब भी आप टेस्ट जो है चेस्ट ट्यूब रिमूव करने जाते हैं तो पेशेंट को कहते हैं एक लंबी सांस लो और इसको रोक लो, ठीक है, अंदर ही। बहुत बढ़िया। बारहवां क्वेश्चन, अब तेरहवां question, a patient with intracranial pressure is receiving mannitol, यानी कि एक पेशेंट है उसमें आईसीपी बढ़ा हुआ है, ठीक है, आईसीपी इंट्राक्रेनियल प्रेशर जो है आपके बढ़ा हुआ होता है, इज रिसीविंग मैनिटोल, मैनिटोल ले रहा है, मैनिटोल क्या है, एक डायूरेटिक है, ठीक है। डायूरेटिक मतलब क्या है कि वो पानी को जो है आपके शरीर से बाहर निकालने का काम करेगी। To evaluate the effectiveness of drug nurse should assess the client which of the following. बहुत बढ़िया। तो मैनिटोल चल रही है, आईसीपी बढ़ा हुआ है, तो अब कैसे पता चलेगा कि मैनिटोल अपना काम कर रही है, नर्स क्या मेजरमेंट करेगी जिससे उसको पता चलेगा कि हाँ मैनिटोल अपना काम कर रही है। Decrease pulse rate, increase temperature, increase urine output या इंक्रीज प्यूपिलरी रिएक्शन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आईसीपी, आईसीपी बढ़ा हुआ है, मैनिटोल अपना काम कर रही है कि नहीं कर रही है, इसके लिए आपको क्या देखना है, तो pulse rate, temperature, urine output अपन नहीं देखेंगे। इंक्रीज प्यूपिल रिएक्शन, जब भी आईसीपी होता है प्यूपिलरी रिएक्शन को अपन देखेंगे, ठीक है, प्यूपिल का क्या रिएक्शन है। तो ये सारे लोग इसका आंसर जो है एक बार स्क्रीनशॉट लेके लिख लेना अपनी कॉपी में। फटाफट जितने भी साथी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो कहाँ से देख रहे हैं क्लास हमें बता दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप आपको ऑल इंडिया नर्सिंग की पैरामेडिकल जगत की सभी वैकेंसीज के अपडेट के साथ साथ फ्री ऑफ कॉस्ट हम हमेशा दो बजे क्लास में तैयारी करवा रहे हैं और सभी भर्तियों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास ये रहने वाली, ठीक है। आज का marathon class with mega test है, तो आप जो है अपने खुद को एनालिसिस करें कि सौ में से कितने क्वेश्चन कर रहे हैं आप। The primary cause of abdominal ascites in patient with cirrhosis of liver, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कोई पेशेंट है जो लिवर सिरोसिस का है, उसमें एब्डोमिनल एसाइट्स होने के प्राइमरी कॉज क्या सकते हैं? And increase vasopressin level, vasopressin बढ़ जाता है, सीरम सोडियम लेवल बढ़ जाता है, डिक्रीज सीरम एल्डोस्टेरोन लेवल या डिक्रीज सीरम एल्बुमिन लेवल। बहुत ही बढ़िया फाइव स्टार क्वेश्चन है। स्क्रीनशॉट लेके अपना आंसर कमेंट बॉक्स में कीमती सुझाव फटाफट से देते रहिएगा। आपका आंसर देना, एक्टिवली पार्टिसिपेट करना ही आपके लिए जो है सिलेक्शन का कारण बनेगा, अन्यथा जो है ऐसे लेजी रहोगे, लेटे रहोगे तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। प्राइमरी कॉज क्या है एब्डोमिनल एसाइट्स का, जो कि पेशेंट है लिवर सिरोसिस का। बहुत बढ़िया। तो जब भी सीरम एल्बुमिन लेवल जो है वो घटेगा लीवर के जो है आपके डैमेज में, लीवर सिरोसिस में, तो एब्डोमिनल एसाइट्स होने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे। स्क्रीनशॉट ले लेना, आपका आंसर जो है अपनी कॉपी में लिख देना। ये जो है इसका आंसर जो आपके रहने वाला है वो रहने वाला है डी, ठीक है।
बहुत बढ़िया। सीरम एल्बुमिन लेवल घटने के कारण जो है ऐसा हो सकता है। Question number 15, a patient return from surgery, patient जो है सर्जरी से आया अभी, which nursing diagnosis take priority at this time. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट उसका ये क्वेश्चन है, ठीक है, 5 स्टार क्वेश्चन है। एक पेशेंट जो है वो सर्जरी करवाने के बाद में आया है, diagnosis take, which nursing diagnosis take priority, यानी कि नर्सिंग डायग्नोसिस जो है वो क्या रहेगा उसके आने के बाद में। Pain related surgical intervention, deficiency fluid, fluid volume, imbalance nutrition, less than body requirement या डायरिया। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जब भी a patient return from surgery, surgery से पेशेंट आया तो उसका सबसे पहले आप क्या देखेंगे, ठीक है, पेन देखेंगे क्या सर्जिकल इंटरवेंशन के लिए, डेफिसिट फ्लूइड वॉल्यूम देखेंगे क्या, इम्बैलेंस न्यूट्रिशन देखेंगे क्या, या डायरिया देखेंगे। तो यहाँ पर जो है सीधा आप देख लेना, एनपीयू रखते हैं तो इम्बैलेंस न्यूट्रिशन का कोई मतलब नहीं है, ना ही कोई डायरिया का मतलब है। और यहाँ पर जो है पेन, पेन तो थोड़ा बहुत होगा ही होगा, और वैसे होगा भी नहीं क्योंकि वहाँ पर जो है आपने एनेस्थेटिक एजेंट लगा रखा है जब भी कोई सर्जरी हुई है। लेकिन डेफिसिट फ्लूइड वॉल्यूम यानी फ्लूइड को जो है आपको प्रॉपरली रिप्लेसमेंट करना होगा, ठीक है, ताकि वो डिहाइड्रेशन में नहीं चला जाए। बहुत बढ़िया, सभी के आंसर एकदम करेक्ट आंसर है। क्लास समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस या नो में आंसर दो एक बार सारे लोग, यस और नो। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बहुत मजा आने वाला आगे क्लास में, 100 क्वेश्चन की क्लास जो जिसमें से क्वेश्चन 100% छपेंगे इन एग्जाम्स में, ठीक है। मैंने ये बात बताई नहीं आपको अभी तक, ये राज की बात है कि क्वेश्चन इसमें से ही छपेंगे आपको, बस अ, जो है जो भी मैं चीज़ें एक्स्ट्रा बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें आपने कॉपी में छाप लेना, ठीक है। ये टेस्ट की तरह लेना इसको, 100 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो हमें बताना। ये marathon class with mega test, ठीक है। Question number 16, a client with status asthmaticus in the severe respiratory distress. बहुत बढ़िया क्वेश्चन। एक पेशेंट है जो कि स्टेटस अस्थमेटिक, स्टेटस का मतलब है कि लगातार ल-, क्रॉनिक अस्थमा, अस्थमा का पेशेंट है, सीवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है उसको, nurse should maintain the client which position, patient को जो है नर्स कौन सी पोजीशन देगी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। ये पोजीशन देख ले, देगी, देख लेना आप कौन सी पोजीशन है, ठीक है, very good. Sitting upright, side lying, supine या प्रोन, ठीक है, तो बहुत बढ़िया। जब भी अस्थमा का पेशेंट है उसको जो है सीवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है, डिस्निया हो रहा है, मतलब सांस में दिक्कत, दिक्कत आ रही है, तो अपन उसको जो है सिटिंग अपराइट है how high Fowler position देंगे, ठीक है, सिटिंग अपराइट उसको बिठा देंगे या फिर उसको जो है हाई फाउलर पोजीशन देंगे। Question number 17, the nurse encourage a post operative patient to move his leg, contracting the leg muscle help to prevent post operative complication. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक नर्स जो है एनकरेज करती है पेशेंट को, पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट को, कि वो अपना मु-, अ, जो लेग है यानी कि पैर है वो मूव करें, ठीक है। Contracting the leg, leg contract करेंगे, मसल हेल्प टू प्रिवेंट, कौन सी कॉम्प्लिकेशन को रोकने के लिए नर्स उसको ऐसा कहती है कि अपने पैरों को जो है मूव करो, कॉन्ट्रैक्ट करो। Pleurisy, portal hypertension, hypostatic pneumonia या पल्मोनरी एम्बोलिज्म। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। जब भी कोई पेशेंट जो है पोस्ट ऑपरेटिव आता है तो उसको पैर जो होते हैं उनको चलाने को कहती है नर्स, उसको जो है, एक जगह स्थिर न रख के उसको चलाएं, कॉन्टैक्ट करें। तो कॉन्टैक्टिंग के थ्रू जो है क्या रोका जा सकता है, कौन सी कॉम्प्लिकेशन को रोका जा सकता है। आप सभी को बता दूं सबसे ज़्यादा जो है पोस्ट ऑपरेटिव जो आपके कॉम्प्लिकेशन आता है वो होती है पल्मोनरी एम्बोलिज्म, ठीक है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकता है तो उसको रोकने के लिए ऐसा नर्स कहती है। बिल्कुल D answer is correct answer. Question number 18, a female patient is diagnosed with secondary syphilis, the nurse should, uh, assess for her which of the following, यानी कि एक, अ, जो है फीमेल पेशेंट है उसको सेकेंडरी सिफिलिस हुआ है तो नर्स जो है कैसे पता करेगी कि हाँ उसको सेकेंडरी सिफिलिस हुआ है। लोअर एब्डोमिनल पेन होगा क्या उसमें, मसल रिजिडिटी होगी क्या, अन एन अनस्टीडी गेट होगा या reddish rashes on the inner thigh. तो सिफिलिस जो है आप सभी को पता होगा कि एक, अ, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड एसटीडी है, ठीक है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। तो इसमें जो है ये सारी चीज़ें ना होकर आपके रेडिश कलर के रास बनते हैं इनर थाई में, ठीक है। तो ये सही आंसर इसका जाने वाला है। अगले क्वेश्चन को अपन डील करने से पहले एक बार सारे लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page हमें जरूर फॉलो करें। इसके अलावा telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES को ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अगला question, a patient with congestive heart failure यानी सी एच एफ का patient is given digitalis, digoxin दी जा रही है, which of the following indication the earliest manifestation of the digoxin toxicity. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक कंजेस्टिव हार्ट फेलियर का पेशेंट है, उसको डिजिटलिस दिया जा रहा है, तो उसकी टॉक्सिसिटी के जो है अर्लीस्ट साइन कौन सा है? Hypokalemia, tachycardia, nausea and vomiting, gynaecomastia. बहुत बढ़िया क्वेश्चन। हाइपोकैलेमिया का मतलब होता है पोटेशियम की मात्रा का कम हो जाना, टेकीकार्डिया का मतलब है हार्ट रेट का बढ़ जाना, ठीक है, याद रखना ये सारी चीज़ें, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। गायनिकोमास्टिया मैंने आपको पिछली क्लासेस में बता दिया है, तो इसका सही आंसर दीजिएगा। मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि डिजॉक्सिन जब भी टॉक्सिसिटी होती है तो उसके एंटीडोट के रूप में डिजी बाइंड का यूज़ करते हैं, ठीक है, अपन डिजी बाइंड, ये याद रखना, क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, डिजी बाइंड, ये चीज़ भी याद रखना। इसका सही आंसर आपके जाने वाला है अर्लीस्ट, यानी कि इनिशियल जो आपकी डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी का साइन होगा वो होता है नोजिया एंड वॉमिटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 20, जितने भी साथी जुड़े हैं एक बार वीडियो को लाइक करते हुए सभी क्वेश्चन के आंसर अपने कमेंट बॉक्स में देते जाए, ठीक है। अगला question, question number 28, 47 year old male is admitted which with acute myocardial infarction, यानी कि एमआई का पेशेंट है, एक्यूट मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन हुआ है। He is cold and clammy and severe sub, uh, substernal chest pain with dyspnoea. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक एक्यूट एमआई का पेशेंट है, कोल्ड और कामी स्किन है, सीवियर सब स्टर्नल यानी कि स्टर्नम के नीचे या चेस्ट में जो है जबरदस्त पेन हो रहा है, डिस्निया भी है, ठीक है। Which of the following intervention nurse will implement, implement on the priority basis. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो नर्स जो है सबसे पहले कौन सा, अ, आपके एक्शन लेगी? एडमिनिस्टर, एड्रीनालिन, इंट्रैक्ट Intracardiac, provide a light blanket, place patient in semi Fowler position, administer morphine by slow IV push. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जब भी एमआई हुआ है किसी पेशेंट को तो उसका जो पेन होता है ना सीवियर होता है, ठीक है, उसको एंजाइना कहते हैं अपन। सीवियर पेन होता है चेस्ट में, तो इस कंडीशन में अपन उसको सबसे पहले पेन रिलीव करने के प्रयास करेंगे और जो है सेमी फाउलर या फाउलर पोजीशन देंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो रहता है आपकी आईवी मॉर्फिन दे दो उसको, जिससे कि उसका पेन जो है वो कम हो जाए, ठीक है। तो मॉर्फिन देते हैं, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक 20 क्वेश्चन अपन ने डील कर लिए हैं। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा फटाफट से। जो भी साथी नए जुड़े उनको बता दूं, ऑल इंडिया की नर्सिंग भर्तियों के लिए सबसे ज़बरदस्त क्लास है। हमेशा दो बजे क्लास होती है, आज बीसवीं क्लास है, आपने उन्नीस क्लास आपने अभी तक नहीं देखी है तो देख लेना। बीसवीं क्लास को अपन marathon class with mega test रखा है। मेगा टेस्ट का मतलब है कि आपको पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना और अपने खुद का एनालिसिस करना, सौ में से क्वेश्चन कितने आपके सही हो रहे हैं ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। लास्ट में वीडियो को ज़बरदस्त तरीके से शेयर करना है, सभी लोग लाइक कर देना। एक हज़ार लाइक मैं एम कर रहा हूँ, मतलब एक हज़ार लाइक तो आना ही चाहिए। उसके बाद में जो है इक्कीसवीं क्लास कल होगी, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। इस चैनल पर आपको ऑल इंडिया के नर्सिंग और पैरामेडिकल की सभी भर्तियों की न्यूज़ के साथ साथ जो है फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी भी करवा रहे हैं दो बजे हमेशा, तो आपको लगातार जुड़ना है। और साथ ही साथ PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पर हमें जरूर फॉलो कर लेना, जहां पर आपको इंपॉर्टेंट जानकारी मिलेगी। अगला question, the electrolyte balance in the body is regulated by which organ. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस जो है बॉडी के किस ऑर्गन के द्वारा किया जाता है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। किडनीज, हार्ट, पैराथायरॉइड या लीवर। तो आप सभी को पता है कि यूरिन फॉर्मेशन हो, चाहे वहां पर जो है आपके फिल्ट्रेशन हो, चाहे कह सकते हैं कि आपके रीएब्जॉर्प्शन हो, ये सारी चीज़ें किडनी में होती है, जिसके किडनी के फंक्शनल यूनिट आप सभी को पता होना चाहिए। नेफ्रॉन होती है, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आप, आप याद रखना। नेफ्रॉन जो है वो किडनी का फंक्शनल यूनिट है। तो आपके इलेक्ट्रोलाइट या फ्लूइड बैलेंस जो है वो रेगुलेट करती है किडनी, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर जो है जाने वाला है A. Next question, lactulose 20 gram is to be administered to a patient through a gastric tube. Gastric tube के थ्रू जो है आपको लैक्टुलोज 20 ग्राम आपको देना है। On hand is lactulose syrup है आपके पास 10 ग्राम प्रति fifteen M L, how much you nurse given. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। 20 ग्राम आपको जो है लैक्टुलोज देना है, लेकिन 15 एम एल में सिर्फ और सिर्फ 10 ग्राम ही है, ठीक है। 15 एम एल बराबर 10 ग्राम, यानी 10 ग्राम बराबर आप देख लो एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ, ये मैथमेटिकल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ईजी है, वैसे कैलकुलेशन ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है, ठीक है। तो 10 ग्राम बराबर जो है आपको 15 एम एल की सिरप आ रही है, मतलब 15 एम एल में 10 ग्राम है तो 20 ग्राम में आपके, यानी यहाँ पर जो है डोज डबल हो रही है तो यहाँ भी डबल कर दो आप, तो 30 एम एल कर दो, ठीक है। 30 एम एल आप यदि आप सिरप देंगे तो उसमें जो है 20 ग्राम लैक्टुलोज चला जाएगा पेशेंट के अंदर, ठीक है। तो 1 M L, ten M L, twenty M L या थर्टी एम एल, तो thirty M L is correct answer. सभी के सही आंसर आ रहे हैं, जितने भी साथी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक करते हुए आंसर देते जाइएगा, ठीक है। एक बाईस क्वेश्चन हो चुके हैं। Question number 23, a patient with a pacemaker is ambulating in a room with the assistance of a nurse. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक पेशेंट है वो एम्बुलेट किया गया है जिसमें पेस मेकर लगा हुआ है। The patient complain dizziness, dizziness और एसओबी यानी कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, मतलब डिस्निया फील कर रहा है, डिजीनेस फील कर रहा है। The initial action by the nurse यानी कि नर्स जो है वो इनिशियल क्या एक्शन लेगी उस पेशेंट के लिए। Reassure the patient that you will stay with him, आप रीअश्योर करेंगे कि आप उसके साथ हैं। Have him rest in bed immediately, उसको जो है बेड पर रेस्ट करने के लिए कहेंगे immediately. Monitor his vital sign every hour, प्रत्येक घंटे उसका जो है वाइटल असेस करेंगे। Do nothing because this is normal after surgery, कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि ये जो है नॉर्मल है सर्जरी के बाद। तो कुछ भी नहीं करेंगे तो फिर पेशेंट का तो हालत खराब हो जाएगी क्योंकि डिस्निया हो रहा है, उसको डिजीनेस हो रही है। और पेशेंट को रीअश्योर करेंगे उसके साथ है, उसके साथ है तो आप काम के किसके है, तो एक्शन लेना अनिवार्य, ठीक है। और यहाँ पर जो है वाइटल साइन प्रति घंटे आप ले रहे हैं, इसका मतलब डिस्निया को आप तो रिकवर करना है ना कि वाइटल लेना है, ठीक है। बीपी वीपी से कोई दिक्कत वहाँ पर नहीं आ रही है, डिस्निया हो रहा है इसका मतलब है उसको जो है अपन कहेंगे इमीडिएटली वो रेस्ट करे, ठीक है, बेड में उसको रेस्ट करवानी है, ठीक है। सही answer B. Question number twenty four, सारे लोग एक बार जितने भी जुड़े हैं लाइक कर दो। क्लास को कहाँ से देख, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बताओ पहले तो। मैं आप रुकता हूँ यहाँ पर, यस या नो में आंसर दो कि समझ में आ रही है क्लास या नहीं आ रही। ये मैराथन क्लास है, ट्वेंटी क्लास है, ठीक है। उन्नीस क्लास ऑलरेडी हमने डाल रखी है PJ LAKSHYA CLASSES YouTube channel पर आप जाएं, वहाँ पर एक प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, E S I C nursing office दो हज़ार चौबीस क्लासेज लिख रखा है, तो सारी क्लासेज आप देख लेना, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। द मोस्ट लाइकली सिन, सभी को समझ में आ रही है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो आंसर देते जाएं प्रत्येक क्वेश्चन के साथ ही साथ, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना अभी से, और अपने दोस्तों के पास इस क्लास को खत्म होने के बाद में बहुत ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। मैंने एक लाख एक हज़ार लाइक एम किया तो वो आने चाहिए कल तक। The most likely systematic adverse effect of the combination of chemotherapy for the treatment of metastatic carcinoma include. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Most likely systematic adverse effect कौन सा होगा? कॉम्बिनेशन थेरेपी दे रहे हैं आप, कॉम्बिनेशन कीमोथेरेपी दे रहे हैं, किसके लिए दे रहे हैं कीमोथेरेपी? तो ट्रीटमेंट कर रहे हैं आप मेटास्टेटिक यानी कि आपके मैलिग्नेंट कार्सिनोमा मतलब कैंसर का, ठीक है। तो उसमें कौन सी जो है एडवर्स इफेक्ट हो सकता है? एसाइट्स, निस्टेगमस, ल्यूकोपेनिया या पॉलीसाइथेमिया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एसाइट्स नहीं होगा, निस्टेगमस नहीं होगा, पॉलीसाइथेमिया नहीं होगा, ल्यूकोमिया हो सकता है, ठीक है, ब्लड का कैंसर हो सकता है, ल्यूकेमिया हो सकता है। अगला question, question number twenty five, the most relevant knowledge about oxygen administration to the patient of COPD. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लेना, लास्ट में कॉपी में आप लिख लेना, अभी तो कॉपी पेन में आप अपना जो है टेस्ट देते जाए। कौन सा मोस्ट, अ, जो है रिलेवेंट नॉलेज होगा एक नर्स का कि सीओपीडी पेशेंट को आप ऑक्सीजन दे रहे हो तो किस हिसाब से दोगे? Oxygen at one to two litre per minute is given to maintain hypoxic stimulation for breathing. Hypoxia stimulates the, uh, central chemoreceptor in the cortex that makes the patient breathe. Oxygen is administered best using, uh, a non-rebreathing mask या blood gases are the monitor using pulse oximeter. तो यहाँ पर सीओपीडी मतलब क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज का पेशेंट है, तो उसमें आपको पल्स ऑक्सीमीटर से थ्रू आप यदि उसका ब्लड गैस एनालिसिस करेंगे तब तक पेशेंट ऊपर चला जाए, ठीक है। और best using non breathing mask से नहीं देते, वेंचुरी मास्क देते, ठीक है। हाई फ्लो रेट वाला वेंचुरी मास्क ये इंपॉर्टेंट है। सीओपीडी के पेशेंट में अपन वेंचुरी मास्क के थ्रू उसको जो है ऑक्सीजन देते हैं, ये आपको याद रखना है। सेवेंटी जो है सॉरी सेवन स्टार क्वेश्चन है और जो है नाइन्टी परसेंट आने के चांसेस है ये क्वेश्चन का। हाइपोक्सिया जो है stimulate central chemoreceptor in the cortex that makes the reflex, ये गलत है। ऑक्सीजन देनी है हाई फ्लो मतलब एक से दो लीटर पर प्रति घंटा देनी है, ठीक है, पर मिनट पर मिनट सॉरी पर मिनट देनी है हाइपोक्सिक स्टिमुलेशन के लिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, अपनी कॉपी में छाप लेना। Oxygen at one to two litre per minute is given to maintain hypoxic stimulus for breathing, ठीक है। अगला question, the highest priority of information given to the patient after bronchoscopy include. बहुत अच्छा, अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। किसी पेशेंट के जो है ब्रोंकोस्कोपी हुई है तो उसमें जो है सबसे पहले आप उसको क्या जो है इन्फॉर्मेशन देंगे। Food and fluid will be withheld for the at least two hour. उसको जो कहेंगे कि आप खाना पानी छोड़ दो दो घंटे के लिए। वार्म सलाइन का गार्गल करेंगे, will be done per two hour Q to H. इसके अलावा coughing and deep breathing exercise will be at Q to H, या only ice chips and cold liquid will be allowed initially. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। जब भी ब्रोंकोस्कोपी करते हैं तो उसको पेशेंट को कहते हैं कि food and fluid will be withheld for the at least two hour, यानी कि दो घंटे के लिए आपको जो है कुछ भी खाना पीना नहीं है, एनपीओ रहना, ठीक है। तो ये करेक्ट आंसर ए, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में छाप लेना, ठीक है। समझ में आ रही है ना क्लास? तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पे हमें जरूर फॉलो करना। हमेशा बोल रहा हूँ तो कुछ न कुछ कारण होगा इसलिए बोल रहा हूँ। In a patient with acute renal failure, एक पेशेंट है उसमें एक्यूट रीनल फेलियर हो गया, एआरएफ हो गया है, hypertonic glucose, hypertonic glucose insulin infusion and sodium bicarbonate can be use to treat. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उसमें आप हाइपरटोनिक ग्लूकोज दे रहे हैं, इंसुलिन इन्फ्यूजन कर रहे हैं, सोडियम बाइकार्ब दे रहे हैं, तो ये किसके ट्रीटमेंट के लिए कर रहे हैं? हाइपरनेट्रियमिया, हाइपोकैलेमिया, हाइपरकैलेमिया, हाइपरकैल्सीमिया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, शानदार फाइव स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। तो रीनल फेलियर का पेशेंट है, इसका मतलब वहां पर हाइपरकैलेमिया हो गया। हाइपरकैलेमिया को ट्रीट करने के लिए हाइपरटोनिक ग्लूकोज, इंसुलिन इन्फ्यूजन और सोडियम बाइकार्ब देते हैं, ठीक है। तो hyperkalaemia is correct answer, correct answer is C. बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहे हैं। जितने भी साथी हैं एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हुए आंसर देते जाएंगे तभी आपको जो है क्लास समझ में आएगी, हमें भी मजा आएगा। हमारी क्लास, हमारी टीम के लिए जो है एक लाइक तो बनता ही है। Pressure by the upper end of the crutch, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्रच से रिलेटेड क्वेश्चन है। Pressure by the upper end of the crutch may cause injury of the, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कोई भी पेशेंट है उसको क्रच का यूज कर रहा है तो वहां पर जो है उसके प्रेशर के कारण कहां पर इंजरी हो सकती है, axillary nerve, long thoracic nerve, median nerve या अल्नार नर्व। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आप सभी को पता है काक के नीचे यानी कि जो आप, अ, जो है आप क्रच यूज करते हैं वो एक्सिला के एरिया में करते हैं तो एक्सिलरी नर्व का ही डैमेज होगा। ये आपको इंपॉर्टेंट मान के चलना है। फाइव स्टार क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कॉपी में छाप लेना और ए आंसर इज करेक्ट, ठीक है। Question number twenty nine, in a haemophilia the bleeding is due to deficiency of, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हेमोफीलिया में जो है ब्लीडिंग किस कारण होती है, किसकी डेफिशिएंसी के कारण होती है, factor six, factor seven, factor eight या फैक्टर नाइन। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, सारे लोग आंसर देंगे। जितने भी साथी जुड़े, सात सत्तर लोग जुड़े हैं, वो सारे के सारे लोग इसका आंसर दो और वीडियो को लाइक करते हुए और अपनी कॉपी में लिखते जाना, ठीक है, कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तीसवां क्वेश्चन आ रहा है, उसके बाद मैं फिर पूछूंगा कि आपके तीस में से कितने सही हुए। तो सिक्स सेवन एट बिल्कुल सही आंसर है आपके। अ, जो क्रैनी आपके जो है, अ, फैक्टर है एट, क्लोटिंग फैक्टर एट की कमी से आपके हेमोफीलिया नामक बीमारी होती है, जो कि ब्लड डिसऑर्डर है, जहां पर क्लोटिंग फैक्टर जो है वो कम होता है, जिसके कारण ब्लीडिंग होने की चांसेस रहते हैं, ठीक है। Question number thirty, a patient with tuberculosis Who is on isoniazid therapy should also be admission. बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। एक पेशेंट है जो कि टीबी के लिए आइसोनियाजिड की थेरेपी ले रहा है, तो उसको आइसोनियाजिड के साथ में और क्या देते हैं, ठीक है। आइसोनियाजिड को अपन आई एन एच से लिखते हैं, पहला इंपॉर्टेंट चीज़। आइसोनियाजिड जब भी देते हैं अपन तो आइसोनियाजिड के जो देने के कारण जो है बी सिक्स यानी विटामिन बी सिक्स की कमी हो जाती है वहाँ पर। विटामिन बी सिक्स को अपन पायरिडॉक्सिन के नाम से भी जानते हैं, आप सभी को पता होगा। तो जब उसकी कमी होगी तो बाकी चीज़ें क्यों देंगे, ठीक है। तो हमेशा आइसोनियाजिड के साथ में एडमिनिस्टर किया जाता है विटामिन बी सिक्स, जिसको अपन पायरिडॉक्सिन कहते हैं। करेक्ट आंसर डी है, सभी के एकदम करेक्ट आंसर आ रहे हैं, ठीक है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, एंटी ट्यूबरकुलर जो ड्रग है उसमें फर्स्ट लाइन ड्रग की बात करें तो रिफाम्पिसिन होगी एक, तो एक आइसोनियाजिड होगी, एक पायराजिनामाइड होगी, एक इथाम्ब्यूटल होगी और एक आपके स्ट्रेप्टोमाइसिन होगी, राइप्स, राइप्स यानी चावल। इस हिसाब से आपको याद रखना आर आई पी ई एस, ये पांच जो है आपके फर्स्ट लाइन ड्रग होती है एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग, ठीक है। तो तीस क्वेश्चन हो गए, कितने क्वेश्चन आपके सही है फटाफट से जितने भी साथी जुड़े एक बार कमेंट बॉक्स में बताएं मुझे कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए तीस में से। ये एक मेगा टेस्ट है, आपका एनालिसिस है, ठीक है, मजाक में न लाएं। और सारे लोग जो है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Facebook पेज PJ LAKSHYA CLASSES पे हमें जरूर फॉलो करें, टेलीग्राम चैनल पर हमें ज्वाइन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन बहुत बढ़िया, सभी के सही जो है काफ़ी सही हो रहे हैं। कुछ लोगों के जो हमारे साथ पहली क्लास से लगातार जुड़े हुए उनके तो कुछ लोगों के ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी एट आ रहे हैं, तो बहुत बहुत ही बढ़िया। A client is recovering from a an ileostomy. Ileostomy जो है नहीं, इलिय जो आपके आ, होता है वहाँ से स्टोमी मतलब वहाँ पर जो है आपके हॉल बनाया, मतलब ओपनिंग की है, that was perform to treat inflammatory bowel disease, ठीक है, यानी कि इन्फ्लामेटरी बोवल डिजीज के लिए इलियोस्टोमी की है। During discharge teaching the this client nurse should stress on. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नर्स किस पर जोर देगी जब भी इसको डिस्चार्ज करेंगे अपन तो उसको क्या बताएंगे, ठीक है, ड्यूरिंग डिस्चार्ज टीचिंग यानी कि डिस्चार्ज के समय उसको क्लाइंट को क्या बताएंगे। Increase fluid intake to prevent dehydration, wearing an appliance pouch only at bed time, consuming a low protein high fiber diet, taking only enteric coated medication. बहुत बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जब भी इलियोस्टोमी करते हैं तो अपन पेशेंट को ये कहेंगे increasing fluid intakes to prevent dehydration. बहुत बढ़िया, A answer is correct answer. उसको कहेंगे कि फ्लूइड ज़्यादा लेते रहना क्योंकि डिहाइड्रेशन नहीं हो जाएगी। अगला क्वेश्चन सिट्स बाथ, ये तो फाइव स्टार क्वेश्चन है, श्योर है छपेगा, ठीक है। सिट्स बाथ जो है इसमें से किसके लिए यूज किया जाता है, मैं चाहूंगा जितने भी साथी जुड़े हैं, ये तो इजी क्वेश्चन है, सभी को आपको आंसर देना है, ठीक है। Sitz bath given for which of the following, appendectomy, haemorrhoidectomy, cholecystectomy या मास्टरडेक्टमी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, हेमोराइडेक्टमी हो, अपेंडेक्टमी हो, कोलेसिस्टेक्टमी हो या मास्टरडेक्टमी हो, बहुत बढ़िया। सिट्स बाथ होता क्या है कि गर्म यानी कि वार्म वाटर होता है, उसमें उस पेशेंट को बिठा देता है अपन, और इसका जो है सैंतीस से उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर होता है। फॉरेनहाइट में बदल लेना, मैंने फार्मूला पुरानी क्लासेस में बता रखा है, यदि आपको फॉरेनहाइट पूछे तो निन्यानवे से एक सौ पाँच, ठीक है, तो आपको ये याद रखना सैंतीस से उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। सिट्स बाथ का जो टेम्परेचर होता है वाटर का, ये हमेशा हेमोराइडेक्टमी के केस में किया जाता है, पाइल्स वाले पेशेंट में किया जाता है। बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहे हैं। एक बार सारे लोग अपने लिए लाइक कर दीजिएगा क्लास को। When lifting a patient on to stretcher, stretcher पर आप एक पेशेंट को लिफ्ट कर रहे हैं तो नर्स शुड बैंड फ्रॉम। बहुत बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
और ये जो है आपकी बॉडी बैलेंस से रिलेटेड बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन याद रखना, कोई ना कोई भर्ती में तो छपेगा ही छपेगा, ठीक है। जब भी आप पेशेंट को जो है लिफ्ट करके स्ट्रेचर पर डाल रहे हैं तो आपको कहाँ से झुकना होता है, शोल्डर, नी, बैक, वेस्ट। जब भी आप, ये एक आदमी है, ठीक है, ये चलिए ये मैं जो है नर्स बना रहा हूँ, ठीक है, ये नर्स। तो यहाँ पर जो है नर्स का पहला चीज़ ये रहता है कि उसको जो है वाइड बेस रखना होता है अपने पैरों का, ठीक है, थोड़ा सा जो है पैर फैलाकर खड़े रहना होता है। दूसरी बात, झुकना हमेशा उसको जो है नी से होता है, ठीक है, नी से, ना कि चेस्ट से, मतलब, अ, आपके वेस्ट से, यानी कि आपको जो है नी से झुकना होगा, क्योंकि वेस्ट यदि आप झुकते कमर से झुकते हो तो वहाँ पर जर्किंग मूवमेंट हो सकता है और आपके जो है कमर में, अ, कह सकते हैं कि वहाँ पर इंजरी हो सकती है। तो नी से झुकते हमेशा, ये इंपॉर्टेंट है, और बेस को जो है थोड़ा बड़ा रखना होता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नी से बेंड होता है। सभी के एकदम करेक्ट आंसर आ रहे हैं, मुझे पता है कि सारे लोग जो पहली क्लास से हमारे साथ जुड़े हैं सभी के एकदम करेक्ट आंसर आएंगे ही आएंगे। Roughage in the diet stimulate, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। डाइट में जो रफेज होता है वो किसको स्टिमुलेट करता है? तो यदि क्लास में थोड़ा बहुत आपको जो है दिखने में दिक्कत हो रही है तो आप 360 या 480 पे कर दो, ताकि रेजोल्यूशन अच्छा होगा तो आपकी क्वालिटी बढ़िया होगी और अच्छे से समझ में आएगा, अच्छे से दिखेगा। रफेज इन डाइट, क्या ये किसको स्टिमुलेट कर रहा है? भूख को, यानी appetite, appetite, peristalsis, the flow of digestive juice या सर्कुलेशन। तो इसमें से सर्कुलेशन का तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। अब तीन बचे, इनमें से आंसर देना ए बी सी। क्या ये भूख को बढ़ाएगा, क्या पेरिस्टालसिस मूवमेंट को बढ़ाएगा, the flow of the digestive juice को बढ़ाएगा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन है और इसको जो है इंपॉर्टेंट लगा देना, अपनी कॉपी में लिख लेना और आंसर देते जाइएगा फटाफट से जितने भी जो लोग जुड़े हैं। बहुत बढ़िया, ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट जो होता है आपकी गैस्ट्रिक, अ, जो आपकी कैनाल होती है उसका पेरिस्टालसिस मूवमेंट को बढ़ाता है रफेज, ठीक है। Question number thirty five, which of the following may interfere with the wound healing? Seven star question, ठीक है। स-, ये तो है क्वेश्चन एग्जामिनर का चाहिए था, इजी क्वेश्चन है। इनमें से कौन सा जो है इंटरफेयर करता है वुंड हीलिंग में? Constrictive bandage, high protein diet, keeping surrounding area clean या मॉडरेट एक्टिविटी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हाई प्रोटीन डाइट दोगे तो वहाँ पर जो है, अ, वुंड हीलिंग अच्छे से होगी, तो ये तो इंटरफेयर नहीं करेगा। कीपिंग सराउंडिंग एरिया क्लीन मतलब क्लीन करोगे तो वहाँ पर इन्फेक्शन के चांसेस कम होंगे, इन्फेक्शन चांसेस कम होंगे तो वुंड जल्दी हील होगा, तो ये भी जो है आपके इंटरफेयर नहीं करेगा। मॉडरेट एक्टिविटी मतलब सीवियर एक्टिविटी ना करके माइल्ड या मॉडरेट एक्टिविटी करेंगे तो भी ये जो है आपके अच्छे से वुंड हील हो जाएगा। लेकिन यदि आप कंस्ट्रिक्टेड बैंडेज करते हैं, कंस्ट्रिक्टेड बैंडेज होता क्या है कि उसको बहुत ज़्यादा टाइट यानी कि, अ, वुंड के चारों ओर बहुत ज़्यादा टाइट बैंडेज कर देते हैं अपन, जिससे कि वहाँ पर ब्लड फ्लो रुक जाता है। ब्लड फ्लो रुकेगा तो वहाँ पर जो है आपकी जितने भी क्लोटिंग फैक्टर है वो उस वुंड तक पहुँच ही नहीं पाएंगे, इसलिए जो है वुंड हीलिंग में आपके, अ, इंटरफेयर होगा, ठीक है। तो एक correct answer is constrictive bandage, ठीक है। कुछ लोगों के हाई, अ, जो है प्रोटीन डाइट आ रहे हैं, कुछ, कुछ और कर रहे हैं, लेकिन आपको जो है दिमाग लगा के अपने आंसर करने होंगे, क्योंकि इस बार जो है E S I C, D S S S B, S G P G I, इसके अलावा आपके बी एच यू, नॉर्सेट, ये सारी जो है एग्जाम आपको पार करनी है। बस हमेशा दो बजे हमारे साथ जुड़े, खुद को कॉन्फिडेंट करते हुए वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हुए सभी के आंसर, क्वेश्चन के आंसर जो है करते जाए।
Question number 36, the success, uh, of fluid replacement therapy from burn patient is after 48 hour can be evaluate by. बहुत बढ़-, बढ़िया क्वेश्चन है। एक बर्न का पेशेंट है, यानी जला हुआ पेशेंट है, उसमें जो आप, अ, फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी दे रहे हैं उसकी सक्सेस को 48 घंटे के बाद में आप कैसे असेस करेंगे, ठीक है। वेट लेंगे उसका, यूरिन आउटपुट देंगे कि यूरिन स्पेसिफिक ग्रेविटी देखेंगे या फिर पेरिफेरल परफ्यूजन देखेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, पेरिफेरल परफ्यूजन जो है उसमें अपन देखते हैं स्किन पिंच करते हैं, ठीक है। यूरिन स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है, जब भी डिहाइड्रेटेड पेशेंट होता है तो उसकी यूरिन स्पेसिफिक जो आपके, अ, ग्रेविटी होती है बढ़ जाती है, ये इंपॉर्टेंट याद रखना। और यूरिन आउटपुट कितना आ रहा है या वेट देखेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। बर्न का पेशेंट है, 48 घंटे में उसका कोई वेट वेट नहीं बढ़ेगा, ये तो गलत हो गया सीधा, काफ़ी लोग खोटा जवाब लिख रहे हैं, बिल्कुल गलत है ये। यूरिन आउटपुट देखेंगे, ठीक है। अपन क्या देखेंगे, यूरिन आउटपुट। पेशेंट में जो है फ्लूइड दे रहे हैं तो यूरिन आउटपुट एडिक्वेट आ रहा है तो उसका मतलब देखेंगे कि जो आपके फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी अपन देख रहे हैं वो एडिक्वेट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37 समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? सारे लोग एक बार कमेंट बॉक्स में हम बताएँ कि येस या नो में आंसर दो। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। हमेशा 2 बजे आपकी क्लास होगी। ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल सभी भर्तियों की न्यूज़ भी यहाँ पर मिल रही है। A client has just return to a nursing unit after a above knee amputation. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 7 स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में लिख लेना, ठीक है। एक पेशेंट जो है वो, अ, नर्सिंग यूनिट में पहुंचता है कब कि वो अबो नी यानी कि आपके घुटने से, सॉरी, अ, घुटने से ऊपर का जो है एम्पुटेशन यानी कि उसको कटवा के आ रहा है, एम्पुटेशन करवा के आ रहा है राइट लेग में, ठीक है, यानी कि आपके जो दायां पैर है उसमें अबो नी एम्पुटेशन हो गया उसका। The nurse place the client in which following most appropriate, ठीक है। तो उस एम्पुटेटेड पर्सन को अपन जो है कौन सी पोजीशन देंगे ये पूछा गया। Supine with the stump flat on the bed, यानी कि सुपाइन पोजीशन दे दो और फ्लैट ऑन बेड उसका स्टंप जो है वो रख दो। सुपाइन विथ स्टंप एलिवेटेड यानी कि सुपाइन पोजीशन दो लेकिन स्टंप जो आपके पैर है उसको थोड़ा ऊपर रखो, ठीक है। क्यों रखते हैं वो भी बताऊंगा। रिवर्स ट्रेंडलनबर्ग, ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन देंगे क्या? रिवर्स ट्रेंडलनबर्ग मतलब क्या है कि सिर नीचे पैर ऊपर, ठीक है। इससे जो है ये आपके, अ, विशेष करके जो आपकी जब भी स्ट्रोक आता है इस कंडीशन में देते हैं, ठीक है। और प्रॉन पोजीशन यानी उल्टी पोजीशन देंगे, कौन सी देंगे फटाफट से आंसर दो। जितने भी साथी जुड़े एकदम ईजी क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया, सभी के सही आंसर आ रहे हैं। कहाँ से क्लास देख रहे हो एक बार कमेंट बॉक्स मुझे बताना, तो कहाँ से लोग जुड़े हमारे साथ, समझ में आ रहा है ना। हमेशा 2 बजे जुड़ो और अपनी तैयारी को मजबूत करो, ठीक है। आज 20वीं क्लास है, 19 क्लासेस पीछे पड़ी है यूट्यूब चैनल पर, आप वो जाकर देख लेना। PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पर प्लीज़ फॉलो जरूर कर लेना। बहुत बढ़िया। तो इस कंडीशन में आप सभी के एकदम करेक्ट आंसर सुपाइन पोजीशन, लेकिन उसको जो है स्टम्प्ड जो चीज़ें हैं वो एलिवेट करेंगे, क्योंकि वहाँ पर जो है यदि अपन फ्लैट सरफेस पर रख देंगे या नीचे रखेंगे ना अपने हेड एंड से, तो उससे क्या दिक्कत आएगी कि एक तो वहाँ पर सूजन यानी स्वेलिंग हो सकती है, दूसरी वहाँ पर जो है ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। इसलिए स्टम्प्ड को हमेशा एलिवेटेड रखा जाता है सुपाइन पोजीशन में। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। Question number 38, a client is receiving external radiation to the neck of cancer is of larynx.
वाह भाई क्या गजब का क्वेश्चन है। आज इस, मैं सबसे पहले थैंक्स दूंगा मेरी टीम को जिसने इतनी मेहनत करके ये जो है मैराथन क्लास के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त पेपर बनाया है। मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि ऐसा शानदार पेपर ले आएगी मेरी टीम। बहुत बढ़िया। वैसे हमारी टीम बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रही है आप सब लोगों के लिए। आपका बस फर्ज बनता है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाओगे तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लासेज आएगी। बहुत बढ़िया। एक क्लाइंट रिसीविंग एक्सटर्नल रेडिएशन ले रहा है, किसके लिए? Neck for cancer of larynx. Neck पर यानी कि गर्दन पर जो है रेडिएशन थेरेपी ले रहा है, लैरिंग्स ऑफ कैंसर उसको, कैंसर ऑफ लैरिंग्स हो रखा है उसको। The most likely side effect क्या हो सकता है? ठीक है, मोस्ट लाइकली साइड इफेक्ट वहाँ पर क्या हो सकता है? कॉन्स्टिपेशन, डिस्निया, सोर थ्रोट या डायरिया। तो आपको बस सीधा सा दिख रहा है कि यहाँ पर जो है तीन चीज़ें ऐसी है जिसका कोई नेक से रिलेटेड रिलेशन ही नहीं है। तो ये तो आंसर आप सही कर लेना, चालीस में से एक और बढ़ा देना, ठीक है। बहुत बढ़िया। कॉन्स्टिपेशन क्या मतलब है नेक से, डिस्निया का क्या मतलब है या डायरिया का क्या मतलब है? वहाँ पर सोर थ्रोट यानी गले में घाव होने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है, सोर थ्रोट हो जाता है। सेवन स्टार क्वेश्चन दोस्तों, इसको क्वेश्चन को हल्के में मत लेना, हर एक एग्जाम में पूछा जाने वाला question. UPSC, ESIC, DSSB, SGPGI, NORCET, CHO, BHU सभी भर्तियों में आने लायक ये क्वेश्चन है, ठीक है। Question number thirty nine, a client who has history of gout. Gout हो रखा है एक क्लाइंट को, ठीक है। गाउट का मतलब होता है किसी भी जॉइंट में यूरिक एसिड का जमा हो जाना, ये इंपॉर्टेंट है। मैं जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी ना वो आपको बता दूंगा, बाकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्लासेस देखते जाओ। गाउट जो है उसको हुआ है, इसके साथ साथ यूरोलिथियासिस भी हुआ है, ठीक है। यूरोलिथियासिस मतलब स्टोन बन गया है urinary bladder. The stone are the uric acid, uric acid type का जो है स्टोन है। A nurse given to client instruction limit the intake which of the following. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक पेशेंट है जिसको गाउट हुआ है, मतलब वहाँ पर यूरिक एसिड जमा हो गया है और यूरिक एसिड का ही जो आपको है स्टोन बन गया है, यूरोलिथियासिस हो गया है, तो पेशेंट को जो है कौन सा फूड लेने से नर्स मना करेगी? लीवर, एप्पल्स, कैरोट्स या फिर जो है मिल्क। तो आप सभी को पता होगा कि यूरिक एसिड सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है आपके लीवर में। जो भी लीवर होते हैं, जो मांस होती है या मछली होती है, मतलब मीट एंड फिश वाला प्रोडक्ट होता है, उसको मना कर दिया जाता है कि लीवर जो है आप ना लें, ठीक है। बहुत बढ़िया। गाउट और यूरोलिथियासिस या फिर यूरिक एसिड के जो है स्टोन के टाइप में हमेशा याद रखना लीवर का जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशन दिया जाता है। Next question, when a patient has an episode of epi epistaxis which of the following action would be nurse take first. बहुत बढ़िया क्वेश्चन। एपिस्टेक्सिस का मतलब होता है ब्लीडिंग फ्रॉम नोज, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखना, ब्लीड फ्रॉम नोज एपिस्टेक्सिस जिसको आप नक्सीर कहते हैं, ठीक है, ये याद रखना, ब्लीड फ्रॉम नोज। तो कोई भी पेशेंट है उसको एपिसोड हुआ है एपिस्टेक्सिस का, तो आप जो है सबसे पहले क्या करेंगे? Apply the ice pack back of the patient neck, patient की नेक यानी गर्दन के पीछे आइस पैक रख देंगे। Tipping the patient backward and encouraging swallowing, patient को जो है पीछे की तरफ रखकर जो कहेंगे कि स्वेलो करो जो भी ब्लड आ रहा है। Determine if the patient has history of hypertension, determine करेंगे कि पेशेंट को क्या हाइपरटेंशन की हिस्ट्री, मतलब ब्लड उसके बीपी ज़्यादा रहता है क्या। Having a patient lean forward and pinch the nose, patient को जो है आगे की तरफ झुकाकर जो है पिंच कर देंगे नोज को, जो भी आपके, अ, प्रेशर लगा देंगे उस पॉइंट से जहाँ पर ब्लीडिंग आए। तो स-, बिल्कुल सही आंसर आने चाहिए सभी के, एकदम ईजी क्वेश्चन है, हर एक एग्जाम में पूछा जाने वाला। जितने भी सत्रह से लोग जुड़े एक बार यार वीडियो को लाइक करते हुए एकदम एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हुए अपने आप को कॉन्फिडेंट करो और सारे आंसर दो, ठीक है। बहुत बढ़िया।
तो क्या नेक के पीछे रखने से ब्लीडिंग कम हो जाएगी? नहीं होगी। पेशेंट को जो है स्वेलिंग, स्वेलो तो करना ही नहीं है एस्पिरेशन को रोकने के लिए, ये तो गलत हो गया सीधा। और हाइपरटेंशन देखने बैठ जाएंगे तो वहाँ पर जो है आपके ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाएगी, जिससे कि हाइपोवोलेमिक शॉक भी हो सकता है, ठीक है। तो पेशेंट को जो है अपन लीन फॉरवर्ड करेंगे, आगे की तरफ थोड़ा झुकाकर उसको कहेंगे कि जो है नाक जो है उसको पिंच करें, यानी कि पिंच करके रखे, पिंच करके रखे, ठीक है। बहुत बढ़िया, आंसर इज डी। स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में लिख लेना इसको, जो एकदम इंपॉर्टेंट क्लास है। और चालीसवां क्वेश्चन है, आपके कितने सही हुए चालीस में से? आंसर, अ, कमेंट बॉक्स में बताइए कि चालीस में से आपको कितने आ रहे हैं, बताइए चालीस में से कितना क्वेश्चन सही हो रहे हैं। बहुत बढ़िया, thirty two, thirty six, twenty five, thirty seven, thirty two, बहुत बढ़िया। तो ज-, कुछ लोग जो है जाने पहचाने लग रहे हैं मुझे, पहली क्लास से हमारे साथ जुड़े, बीस दिन हो गए आज क्लासेस को, बीसवीं क्लास है, मैराथन क्लास है, तो उनके तो सही होने ही होने हैं, ठीक है। उनका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा हाई है, उन्होंने अलग से कुछ नहीं पढ़ा, हमने पढ़ा है वही पढ़ा है, लेकिन कॉन्फिडेंस देखो हमारी क्लास का, ठीक है, बहुत बढ़िया। पल्स डेफिसिट डिफरेंस बिटवीन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पल्स डेफिसिट जो है वो किसके बीच में डिफरेंस होता है? Radial and ulnar, radial and femoral, radial and apical या radial and carotid. Pulse deficit, pulse deficit के बारे में पूछा है तो हमेशा जो है आपके रेडियल और एपाइकल पल्स के बीच में जो आपके अंतर आता है उसको अपन कहते हैं पल्स डेफिसिट। एक पल्स प्रेशर होता है, उस पल्स प्रेशर क्या होता है ये बताइए। बहुत बढ़िया, पल्स प्रेशर होता है systolic BP minus diastolic BP, यानी सिस्टोलिक बीपी और डायस्टोलिक बीपी के बीच का जो अंतर होता है उसको अपन पल्स प्रेशर कहते हैं। लेकिन पल्स डेफिसिट जो होती है रेडियल और एपाइकल के बीच का जो अंतर होता है, तो करेक्ट आंसर सारे लोग आंसर दो, अब तो मैंने बता दिया है, बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं सभी के, बहुत बढ़िया, एक्टिवली पार्टिसिपेट करते रहो। रेडियल और एपाइकल पल्स, क्वेश्चन नंबर जो आपके इकतालीस है उसका सी आंसर रहने वाला है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कॉपी में छाप लेना। Question number forty two, what is the most appropriate choice among the following to, uh, to which a nurse pays attention when conducting a general survey on the adult client. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इनमें से जो है कौन सा, अ, काम करेगी जब नर्स जो है कंडक्ट कर रही है जनरल सर्वे कौन किस पर, एडल्ट क्लाइंट पर, ठीक है। अपीयरेंस एंड बिहेवियर, उसका अपीयरेंस देखेगी, बिहेवियर देखेगी, measurement of vital sign, observing specific body system या measurement of height and weight. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जब भी पेशेंट जो है एडल्ट क्लाइंट का जो है सर्वे करती है तो हाइट एंड वेट सबसे प्रायोरिटी पर रहता है, ठीक है। Correct answer D. Question number forty three, the most effective way to break the chain of infection. Life के लिए और एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। लाइफ के लिए कैसे, तो इन्फेक्शन को तोड़ना तो लाइफ के लिए बहुत अच्छा है ना। मोस्ट इफेक्टिव वे कौन सा है break the, uh, chain of infection? Hand hygiene, wearing gloves, placing client in isolation, providing private room for client. तो हैंड हाइजीन इंपॉर्टेंट है, हाथ को धोना या वियरिंग ग्लव्स पहनना, placing client in isolation, isolation में रखना है, providing private room for the client, client के लिए जो है प्राइवेट रूम देना। बहुत बढ़िया, सभी के आंसर आने चाहिए, एकदम इजी क्वेश्चन। लाइक करते हुए वीडियो को लाइक कर दो यार, काफ़ी कम लाइक है, क्या बात है यार, एक हज़ार कैसे पहुंचा दोगे आप फिर लोग। लाइक कर दो एक बार, फिर कमेंट बताओ, इसका आंसर बताओ।
जो भी साथी नया जुड़ा उसको बता दूं, ये जो है आपके आज की मैराथन क्लास चल रही है, marathon class with mega test है, ठीक है। तो कॉपी लेके बैठना और अपना आपका एनालिसिस करते रहना, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, जो भी साथी नया सब्सक्राइब जरूर कर लेना, PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पे हमें जरूर फॉलो कर लेना, जहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट जानकारियाँ मिलेगी। एकदम correct answer hand hygiene, hand washing जो है वो, अ, ब्रेक द इन्फेक्शन चैन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। Question number 44, gown should be worn when. बहुत अच्छा क्वेश्चन, गाउन कब पहनते हैं? तो गाउन के लिए जो है इंडिकेशन पूछा है, गाउन एक पीपी किट का यानी कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट का ही भाग है। गाउन जब भी पहनते हैं तो उसके लिए जो है कौन सा इंडिकेशन होना चाहिए। क्लाइंट हाइजीन इज पुअर, क्या क्लाइंट की हाइजीन पुअर होती है तब पहनते। The nurse is assisting with medication administration, जब भी आप मेडिकेशन देना चाहते तब क्या गाउन पहनते। The client has, uh, acquired immunity deficiency syndrome और हेपेटाइटिस, पेशेंट को जो है एड्स या फिर हेपेटाइटिस हो रखा है तो आप गाउन पहनेंगे। या ब्लडी, ब्लड और body fluid are likely to get on the nurse's clothing from the task the nurse plan for perform, uh, यानी कि जो है आपकी पेशेंट के लिए जो जब भी नर्स ने जो टास्क, अ, प्लान किया है उसको परफॉर्म करोगे तो उसका ब्लड और फ्लूइड जो है आपकी, अ, क्लो-, क्लोथिंग यानी कि आपके जो एप्रॉन पर आ सकता है, इस कंडीशन में पहनेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हाइजीन पूरा है, इससे गाउन का कोई मतलब नहीं है। मेडिकेशन देते समय गाउन क्यों पहनेंगे भाई? और एड्स है, हेपेटाइटिस कोई गाउन पहनने से थोड़े ही फैलता है, कोई गाउन पहनने से नहीं पहनने से थोड़े फैलेगा, ये तो ब्लड कॉन्टेक्ट से फैलता है। लेकिन जब भी आप किसी पेशेंट, उस पेशेंट का केयर करते हैं जिसमें खुला घाव है या उसके ब्लड और जो डिस्चार्ज है वो आपके कपड़ों पर आ सकता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में गाउन को पहना जाता है। पीपी का एक भाग है, प्रो पीपी का फुल फॉर्म भी आप याद रखना, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, ठीक है। Question number 45, most medication error occur when the nurse. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो है आपके टॉट से संबंध रिलेटेड है। मोस्ट मेडिकेशन एरर कब होता है ये पूछा है, ठीक है। मेडिकेशन एरर मतलब जब भी आप मेडिकेशन देने जाते हैं तो एरर कब हो जाता है, गलती कब होती है। In caring of too many client, बहुत ज़्यादा क्लाइंट को आप एक साथ में जो है, आ, एक साथ नहीं लेकर आए, बहुत ज़्यादा क्लाइंट की केयर करते हैं तब हो सकता है क्या। Fail to follow routine procedure, routine procedure है उसको जो है आप फॉलो नहीं कर पाते, उस समय होता है क्या। इज एडमिनिस्ट्रेटिंग अनफेमिलियर मेडिकेशन, क्या जो है पहली बार कोई एडमिशन, एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं आप, कोई दवाई आपने देखी नहीं, अनफेमिलियर आपके लिए। Is responsible for administrating numerous medication, बहुत ज़्यादा मेडिकेशन दे रहे हैं उस टाइम, तो इसमें जो है एक नर्स जो है काफ़ी सारे पेशेंट को एक साथ केयर कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पर जो है एरर नहीं होगा। एडमिनिस्ट्रेशन अनफेमिलियर, अनफेमिलियर क्या है, पेशेंट अब जब डॉक्टर ने आपको प्रेस्क्राइब कर दिया तो वहाँ पर जो है कहीं भी आपके एरर होने की संभावना नहीं है। एडमिनिस्ट्रेशन नंबर्स यानी ज़्यादा मेडिसिन दे रहे हैं तो भी कोई दिक्कत वाली नहीं, जो भी आपको प्रेस्क्राइब किया है वो देना ही है। लेकिन fail to follow routine procedure यदि आप फॉलो नहीं करते हैं तो आपके जो है मेडिकेशन एरर होने के ज़्यादा चांसेस है। 5 स्टार 7 स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में छाप लेना, ठीक है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आज हमारी टीम ने लेके आया आप सब लोगों के लिए। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट सभी भर्तियों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है।
The nurse select the route for administration medication according to, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नर्स जो है वो सेलेक्ट करती है route of administration of medication, ठीक है, तो किस हिसाब से सेलेक्ट करेगी, ठीक है, हॉस्पिटल पॉलिसी के अनुसार, प्रेस्क्राइबर ऑर्डर के अनुसार, टाइप ऑफ मेडिकेशन के अनुसार या client size and muscle mass के अनुसार। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हॉस्पिटल पॉलिसी कभी नहीं कहती है कि आपको जो है कौन से हिसाब से कौन से रूट से मेडिकेशन देनी है। टाइप ऑफ मेडिकेशन ऑर्डर ये भी सही है, लेकिन जो है प्रेस्क्राइबर कौन से रूट से देने को कह रहा है, ठीक है। एक मेडिकेशन के अलग अलग टाइप से अपन देख सकते हैं, आईएम दे सकते हैं, आईवी दे सकते हैं, ओरल दे सकते हैं, मतलब अलग अलग चीज़ें अलग अलग प्रकार से दे सकते हैं, ठीक है। क्लाइंट साइज और मसल के आधार पर नहीं देते हैं, ठीक है। कोई मोटा पेशेंट है तो उसको आईएम ही दे, ये जरूरी नहीं। तो प्रिस्क्राइब ऑर्डर जो है आपके डॉक्टर ने जो जिस रूट से लिखा है जिस दवाई को, उस रूट से ही देना, प्रेस्क्राइबर्स के ऑर्डर के अनुसार देना है। फाइव स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट लेके अपनी जो है कॉपी में छाप लेना इसको, साथ ही साथ आंसर देते जाना, अपने आप को एवेल्यूएट करते रहना, ठीक है। छियालीस क्वेश्चन हो चुके हैं, कितने क्वेश्चन सौ में से आपके सही होते हैं यह मैं लास्ट में आप जरूर बता देना। सभी क्वेश्चन के आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में देते जाओ। A principle of good body mechanism include which of the following, ये क्वेश्चन जो है मैंने पहले बता दिया है, तो इसका आंसर तो आपको सभी को देना ही देना है। गुड बॉडी मैकेनिज्म के जो है इसमें से कौन सा, keeping the knees locked position, knee को जो है आप लॉक्ड पोजीशन में रखेंगे। Bending at the waist to maintain the centre of gravity, जो है आप जो है वेस्ट यानी कि कमर से आप झुकेंगे जिससे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी बनी रहेगी। Holding object away from the body of improve leverage, यानी कि आपको जो है बॉडी से दूर ऑब्जेक्ट को जो है होल्ड करना है जिससे कि लेवरेज जो है वो इंप्रूव होगा। Maintain a wide based support bending at the knee, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया तो आपका दिमाग का टेस्ट हो रहा है, ठीक है। तो मैंने बताया था कि आपको बेंड होना है नी से, ठीक है, और नी से बेंड होकर आपको जो बेस जो है वाइड बनाना है, यानी कि जो है पैरों को थोड़ा दूर दूर रख के खड़े होना है। तो यहाँ पर maintain a wide base support and bending the knee is correct answer, ठीक है, बाकी सारे गलत है। Question number forty eight, you discover an electrical fire in client's room, your first action. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, फर्स्ट एड से रिलेटेड क्वेश्चन है या फिर इमरजेंसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। आप जो है एक पेशेंट की रूम में जाते हैं, वहाँ पर इलेक्ट्रिकल फायर लगी, आग लगी है, तो आप सबसे पहले क्या देखेंगे? Search and activate the fire alarm, आप फायर अलार्म को ढूंढेंगे, उस पर दबाएँगे, उसके बाद में सायरन की आवाज़ आएगी। या फिर confine the fire by closing all door and window, तो ऑल डोर यानी कि उसकी जो है खिड़की और दरवाजे जो है बंद कर देंगे जिससे कि बाहर आग नहीं जाए और अंदर चाहे कोई भी हो जलता रहे। तीसरा है इवैक्यूएट बाय क्लाइंट और विजिटर इमीडिएट डेंजर, यानी कि उसको इवैक्यूएट करना है क्लाइंट को, विजिटर को इमीडिएट डेंजर से बाहर लाना है। Extinguish the fire by using nearest fire extinguisher, यानी कि जो है वहाँ पर आग बुझाने का यंत्र पड़ा है उसे आप आग बुझाने लग जाओगे। तो करेक्ट आंसर जो है कौन सा जाने वाला है, कौन सी प्रायोरिटी रहेगी? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, सेवन स्टार क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। इसका सही आंसर देगा वो मैं मान लूँगा बंदा बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट। जितने भी साथी जुड़े अब लेजी मत पड़ो, वीडियो को लाइक करते हुए अपने आप को कॉन्फिडेंट करते हुए एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हुए आंसर देते जाइएगा। बहुत बढ़िया। आपको वहाँ पर सबसे पहले ये देखना है कि अंदर कोई है तो नहीं, ठीक है, यानी कि evacuate by any client, client वहाँ पर है या विजिटर है तो उसको जो है डेंजर से तुरंत बाहर लेके जाओ।
और यहाँ पर जो है यदि किसी को शॉक लगा होता है ना, इलेक्ट्रिक शॉक, तो उस टाइम आप जो है उसको डंडा ना मार के वहाँ पर स्विच को बंद करेंगे, ठीक है। स्विच बंद कर लो तो करंट अपने आप रुक जाएगा। लेकिन यहाँ पर आग लग चुकी है तो अपने को जो है खिड़की दरवाजे बंद करके किसी को मारना नहीं अंदर, ना ही कोई एक्टिवेट अलार्म बजाना है, ना ही फायर एक्सटिंग्विशर, ये बाद की बात है। अपनों को पहले सबसे देखना है कि अंदर कोई है तो नहीं, ठीक है, उसको बाहर ले जाना है। क्वेश्चन नंबर 49 समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? येस या नो में आंसर तो मैं रुक रहा हूँ एक बार, सारे लोग जो है यस या नो में आंसर देंगे, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या ऐसे ही मैं अपना गला फाड़ रहा हूँ, लैरिंग से बैंड बजा रहा हूँ। यस या नो में आंसर दो, जितने भी साथी जुड़े हैं, 50-60 लोग जुड़े हैं, तो सारे लोग यस या नो में आंसर दो कि यहाँ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा। बहुत बढ़िया, सभी को आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। A priority when providing oral hygiene to unconscious patient, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक अनकॉन्शियस पेशेंट है, आप उसको ओरल हाइजीन यानी कि मुंह का जो है हाइजीन दे रहे हैं, तो उस टाइम आपको प्रायोरिटी जो है क्या रहेगी, किसका प्रिवेंशन आप करेंगे। एस्पिरेशन माउथ ओडोर, यानी कि एस्पिरेशन का जो है आप करोगे, या माउथ ओडोर मतलब मुंह की गंध को मिटाओगे, डेंटल कैरीज को मिटाओगे, ओरल अल्सरेशन का जो है आप मिटाओगे। तो जब भी आप अनकॉन्शियस पेशेंट को जो है केयर कर रहे हो, उसकी ओरल केयर कर रहे हो, सबसे इंपॉर्टेंट फाइव स्टार क्वेश्चन है, इसको हमेशा याद रखना, ये जीवन के लिए और आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी आप किसी एक चीज़ को आप याद रखना कि जब भी आप किसी अनकॉन्शियस पेशेंट की ओरल केयर कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखना कि उसमें एस्पायरेशन नहीं हो। एस्पिरेशन का मतलब क्या होता है, श्वास नली में कोई भी फ्लूइड चला जाता है, वो फ्लूइड जो है फेफड़ों में पहुंच जाता है, वहाँ पर जो है डिफिकल्टी आपको होती है ब्रीदिंग में, और जब भी डिफिकल्टी ऑफ ब्रीदिंग होगी तो पेशेंट के मरने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी अनकॉन्शियस है तो वो जो है रिएक्ट नहीं कर पाएगा, वहाँ पर न्यूमोनिया भी हो सकता है। तो इस कंडीशन में आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है कि एस्पिरेशन नहीं हो पेशेंट को, ठीक है, ओरल केयर देते टाइम। क्वेश्चन नंबर 50, आधी क्लास होने जा रही है, समझ में आ रहा है ना? Which of the, uh, which intervention is the most appropriate to include in a care plan for improving sleep in a older adult? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक ओल्डर एडल्ट है, यानी कि, uh, जो है एजिंग पर्सन है, ओल्डर एडल्ट है, उसमें आप जो है कौन सी चीज़ें दोगे उसको अप्रोप्रिएट जो है इंटरवेंशन होगा कि उसकी स्लीप जो है, उसकी नींद जो है वो इम्प्रूव हो जाए। Decrease fluid two to four hour before sleep, यानी कि, अ, सोने से 2-4 घंटे पहले जो है फ्लूइड लेना कम कर दें। Exercise in evening to increase fatigue, यानी कि इवनिंग में एक्सरसाइज करो जैसे आपको थकावट होगी और नींद आ जाएगी। Allow the client to sleep as late of as possible, patient को अपन कहेंगे कि जितना हो सके उतना लेट सो, आप रात को मैच वैच देखने के बाद में सो। Take a nap during the day, make up for lost sleep, यानी कि उसको कहेंगे कि दिन में भी आप झपकियाँ लेते रहे, मतलब नैपिंग लेते रहे, कहीं भी आप झपकी ले लो और जो है शाम को आपको अच्छी नींद आएगी। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 5 स्टार क्वेश्चन है, <laughs> दिमाग वाला क्वेश्चन है, ठीक है। मैं देखता हूँ कौन सा सही करता है, क्योंकि यहाँ पर जो है यूपीएससी ऐसे ही क्वेश्चन पूछने वाला है। एक दो, यानी कि मैंने बताया था पहले भी 20% ईजी और 80% हार्ड क्वेश्चन आने के चांसेस, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि उसको जो है कहेंगे कि वो जो है सोने से 2-4 घंटे पहले फ्लूइड को जो है थोड़ा कम कर दे, जैसे कि रात को उसको यूरिनेशन नहीं हो और उसको बीच में स्लीप में डिस्टर्बेंस नहीं हो, ठीक है। एक्सरसाइज करने से अब ठीक है वो जन आपके फिजिकली थक जाएगा, लेकिन मेंटली उसको कोई दिक्कत होगी या टॉयलेट आएगी बार बार, तो कितना भी फिजिकली थका हुआ आदमी अंदर थोड़ी टॉयलेट करेगा, उसको जाना पड़ेगा।
और क्लाइंट को ये थोड़ी कहेंगे रात को यार मैच वैच देखो, आईपीएल देखो, उसके बाद में सो, ऐसा नहीं है। टाइम पे सोना, टाइम पे उठना, ये स्टूडेंट के लिए है और जो भी स्लीप डिस्टर्बेंस वाला है उनको भी लिए। लेकिन आपको जो है दो से चार घंटे पहले जो है, जो भी पेशेंट है उसको दो से चार घंटे पहले कम फ्लूइड लेना है, ठीक है। इतना भी कम नहीं ले कि आपको डिहाइड्रेशन हो जाए। चलिए पचास क्वेश्चन हो गए आपके, पचास में से कितने क्वेश्चन सही हो रही है बताओ मेरे को पहले तो। आधी क्लास हो गई, जश्न मनाओ यार। पचास में से आपके कितने सही हो रहे हैं बताओ फटाफट से। Very good, forty three, forty two, thirty one, twenty three, twenty three वाले क्या भाई साहब आप लेट जुड़े, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी से जुड़े हो ना जितने भी, वो एक बार सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट आंसर करते जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की ओर अपन बढ़ते हैं। वेरी गुड, तो आधा पेपर हो चुका है। एक बार वीडियो को आप सारे लोग लाइक करते हुए अपने आप को कॉन्फिडेंट कर लीजिएगा। अगला question fifty one, which nursing intervention should the nurse implement after right femoral artery catheterization, यानी कि राइट फिमोरल आर्टरी में जो है कैथेटर लगाया गया है तो कौन सा नर्सिंग इंटरवेंशन जो है वो नर्स इंप्लीमेंट करेगी। Perform passive range of motion exercise, assess the client for renal status, keep the client in high Fowler position, assess the gag reflex prior to feeding the client. यानी गैग रिफ्लेक्स फीडिंग से इसका कोई मतलब ही नहीं है, क्लाइंट को हाई फाउलर पोजीशन का कोई मतलब नहीं है। ये पेशेंट जो डिस्निया का पेशेंट होता है उसको रखते हैं, याद रखना। लेकिन यहाँ पर जो है रेंज ऑफ मोशन, यहाँ पर मोशन अपन करवाएंगे नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि वहाँ पर उसका रीनल स्टेटस चेक करते रहेंगे, ठीक है। जो भी फिमोरल, राइट फिमोरल आर्टरी में कैथेटराइजेशन होता है तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। Assess the client's renal status, ठीक है। तो क्लाइंट का जो है रीनल स्टेटस अपन चेक करते जाएंगे, सारे लोग आंसर देते जाएंगे। अगला question, a client with paranoid schizophrenia has a delusion of persecution, he tells the nurse the C I A is out to get me, C I A जो है उसको लेने आ रहा है, they are spying on me, the nurse best initial response is. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक पेशेंट जो है वो, अ, पैरानॉइड सिजोफ्रेनिया में है, उसको डिल्यूजन ऑफ पर्सिक्यूशन हो रहा है। डिल्यूजन ऑफ पर्सिक्यूशन होता क्या है, पेशेंट को ये फॉल्स बिलीव हो जाता है कि कोई उसे मारना या कोई उसे हानि पहुंचाना चाहता, क्षति पहुंचाना चाहता, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो है नर्स उसको क्या स्टेटमेंट देगी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फाइव स्टार क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में भी लिख लेना, मैं आपको आंसर दे रहा हूँ, उससे पहले आप भी आंसर देते जाएं। I don't want to hurt you, patient ये कहेगी मैं आपको हर्ट नहीं करना चाहती। How would they spy on you you here, वो, अ, पेशेंट को पूछेगी वो आप पर कैसे स्पाई कर रहा है। Tell me how they are trying to get you, hide, no the C I won't want to hurt you. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो पैस-, जो नर्स होती है वो उसको जो है, अ, जो भी डिल्यूजन ऑफ पर्सिक्यूशन वाला पेशेंट है उसको ये कहेगी tell me how they are trying to get you, अ, बताइए कि आपको वो जो है कैसे ले रहा है। मतलब एक पोलाइटली यदि आप उसको जो है, अ, रिप्लाई करेंगे, अच्छा स्टेटमेंट देंगे तो उसको जो है शांति मिलेगी, ठीक है। अगला question, question number, अ, fifty three, For most nurses the most difficult part of the client relationship, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मोस्ट ऑफ नर्सेज के लिए जो है कौन सा डिफिकल्ट पार्ट होता है क्लाइंट रिलेशनशिप बनाने के लिए, ठीक है। Developing an awareness of self and the professional role in the relationship, being able to understand the accept client behaviour, accepting responsibility in identifying and evaluating the real need of client, remaining therapeutic and professional at all time. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो कौन सा सबसे जो है, अ, हार्ड पार्ट रहने वाला है, कौन सा जो है सबसे डिफिकल्ट पार्ट रहने वाला है, तो इसमें से जो है चारों में से कौन सा रहने वाला है, ए बी सी डी में आप अपना आंसर दीजिएगा, अपनी कॉपी में लिखते जाइएगा, ठीक है, उसके साथ मिलान करते जाइएगा और लास्ट में बता दीजिएगा 100 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया मेगा क्लास चल रही है आज, अपनी mega test with marathon class है, टेस्ट भी हो रहा है, मैराथन क्लास भी हो रहा है, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और जो है सेंट्रल गवर्नमेंट और सभी स्टेट गवर्नमेंट की सभी भर्तियों के लिए इंपॉर्टेंट क्लास है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे डिफिकल्ट रोल रहता है developing and awareness of self, खुद के बारे में अवेयरनेस बनाना और प्रोफेशनल रोल इन रिलेशनशिप, यानी कि, अ, जो है खुद के बारे में सेल्फ अवेयरनेस बनाना एक सबसे इंपॉर्टेंट और मोस्ट डिफिकल्ट है। और इसके अलावा जो है प्रोफेशनल रोल जो है रिलेशनशिप में कैसे डालें, ये जो है A answer is correct answer, ठीक है। Question number 54, in helping, uh, to resolve a crisis situation it is most important to nurse to. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कोई भी पेशेंट है या फिर कहीं भी है जो क्राइसिस सिचुएशन हो गई है, उससे निपटने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नर्स का क्या काम होता है? मीट ऑल डिपेंडेंसी नीड, यानी कि सारी जो है डिपेंडेंसी नीड को मीट करना, encourage socialisation, support ego strength या involve the person in therapy group. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब भी आप जो है क्राइसिस सिचुएशन को निपटना चाहते हैं तो सपोर्ट ईगो स्ट्रेंथ सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है। करेक्ट आंसर इज सी, ठीक है, बहुत बढ़िया, सभी के एकदम करेक्ट आंसर आ रहे हैं। जितने भी साथी जुड़े एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब और Facebook page PJ LAKSHYA CLASSES भी जरूर फॉलो कर लेना। हमेशा 2 बजे क्लास होती है, ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल सभी भर्तियों के साथ साथ फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी हम करवा रहे हैं आपको। Question number 55, the most important component of nursing care plan for a client with organic brain deterioration would be. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा है नर्सिंग केयर प्लान का, जो कि पेशेंट है ऑर्गेनिक ब्रेन डिटेरियोरेशन का, ठीक है, यानी कि किसी भी पेशेंट का ब्रेन, ऑर्गेनिक ब्रेन डिटेरियोरेशन हो गया है तो उसमें जो है सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा होगा nursing care plan. An extensive re education programme, detail for protective and supportive care, the introduction of new, uh, leisure time activities और इसका plans to involve the client in group therapy session. बहुत अच्छा क्वेश्चन, 5 स्टार क्वेश्चन है ये, जो है पहली बार सुना होगा आप कई लोगों ने, तो मैं इसका आंसर सीधा बता देता हूँ। ऐसी जब भी कंडीशन आती है ऑर्गेनिक ब्रेन डिटेरियोरेशन होता है तो सबसे पहले नर्सिंग केयर प्लान में आप एन एक्सटेंसिव री एजुकेशन प्रोग्राम को जो है शामिल करोगे, ठीक है। बिल्कुल सही आंसर ए रहने वाला है। कुछ लोगों के सही आंसर भी आ रहे हैं, सारे लोग एक बार कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। बहुत बढ़िया, ए ए ए, बहुत बढ़िया। Question number 56, in appro-, approaching a client during period of great over activity is essential to. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Period of great over activity करता है कोई पेशेंट जो है ज़्यादा ओवर एक्टिविटी कर रहा है, उस कंडीशन में जो आप उसको अप्रोच कर रहे हैं तो क्या है essential? Use a firm warm consist approach, यानी कि यूज करेंगे आप किसका? फर्म यानी कि थोड़ा सख्त रहेंगे, वार्म रहेंगे और कंसिस्टेंट अप्रोच देंगे, ठीक है। Anticipate and physically control the client hyper activity, यानी कि उसके साथ अप्रिशिएट करेंगे और उसको जो है हाई, अ, फिजिकली कंट्रोल कर लेंगे, मतलब रीस्टैंड करेंगे। Allow the client choose the activity in which, uh, participate. Patient को कहेंगे हाँ तुम ये एक्टिविटी करता जा, चाहे कोई भी गलत कर रहा है, ठीक है। और इसके अलावा let the client know the staff will not tolerate destructive behaviour. अ, सीधा आप क्लाइंट को धमकी दे देंगे कि ऐसा जो है स्टाफ बर्दाश्त नहीं करेगा, तो बिल्कुल गलत है, ये सारे तीनों के तीनों गलत है। ए आंसर इज करेक्ट है, बहुत बढ़िया। उसके साथ में जो है आप फर्म, अ, वार्म और कंसिस्टेंट अप्रोच रखेंगे जिससे कि उसका जो है बिहेवियर चेंज हो सकेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। The defence mechanism in which emotional, emotional conflict होता है आर एक्सप्रेस्ड थ्रू, यानी कि इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट को वो पेशेंट जो है, अ, एक्सप्रेस करता है किसके थ्रू, मोटर, सेंसरी और सोमैटिक डिसेबिलिटी के थ्रू, ठीक है। वो जो है कोई भी इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट है उसको मोटर, सेंसरी और सोमैटिक डिसेबिलिटी, अ, प्रदर्शित करता है। इस कंडीशन को, इस मैकेनिज्म को क्या कहते हैं, डिसोसिएशन, डिसएसोसिएशन, अ, साइकोसोमेटिक, इसके अलावा कंपनसेशन या कन्वर्जन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, 5 स्टार क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कॉपी में लास्ट में छाप लेना। आंसर दो फटाफट से एक बार। इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट को जो है वो एक्सप्रेस करता है थ्रू मोटर, सेंसरी और सोमेटिक डिसेबिलिटी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। तो इसमें जो है compensation is correct answer, C answer is correct, ठीक है। False sensory perception in absence of real, uh, external stimuli, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये जो है कोई भी पेशेंट है उसको फॉल्स सेंसरी परसेप्शन होता है एब्सेंस ऑफ रियल एक्सटर्नल, वहाँ पर कोई भी चीज़ है ही नहीं। जैसे उसको जो है वहाँ पर, अ, अचानक से भूत दिखने लगते हैं, जैसे ये भूत आ गया कहता है, या कभी जो है कहता है कि सांप आ गया, मतलब वहाँ पर है कुछ नहीं, ठीक है। तो इस कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, ठीक है। दो प्रकार का वैसे फॉल्स सेंसरी परसेप्शन होता है, एक होता है रियल स्टिमुलेशन के एब्सेंट में, एक प्रेजेंस में। जो भी प्रेजेंस में होता है, जैसे कि कोई रस्सी पड़ी है और उसको वो जो है सांप समझ रहा है, ठीक है, तो ये जो आपका हो गया इल्यूजन, मतलब गलत उसको परसेप्शन हुआ है, है वहाँ पर कोई चीज़ लेकिन वो गलत परसेप्शन ले रहा है उसका, ठीक है, सांप, लेकिन कुछ है ही नहीं, फिर भी वो कहता है भूत भूत भूत, ये सारी चीज़ें आती है हेल्यूसिनेशन में। इसका आंसर दीजिएगा फटाफट से, जितने भी साथी जुड़े हुए हैं एक बार कमेंट बॉक्स में आंसर दो। बिल्कुल बहुत बढ़िया, हेल्यूसिनेशन इज करेक्ट आंसर, ठीक है, हेल्यूसिनेशन होता है, B is correct answer. Question number 59, थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। A 19 year old female is admitted to the emergency department after being found unconscious. एक 19 साल की जो है महिला है वो, अ, इमरजेंसी डिपार्टमेंट में जो है अनकॉन्शियस मतलब जो है, अ, अचेत अवस्था में होती है। ब्लड प्रेशर बयासी पचास हो गया उसका। शी इज फाइव फोर यानी पाँच फुट चार इंच लंबी, वेट जो है 35.8 मात्र है। सी अपीयर डिहाइड्रेटेड माल नरिश्ड, यानी कि वो अंडरवेट है, डिहाइड्रेटेड है, माल नरिश्ड है। आफ्टर, अ, रीगेनिंग कॉन्शियसनेस, जब उसको, अ, होश आता है या कॉन्शियसनेस आती है तो वो रिपोर्ट करती है कि ही हैज़ ट्रबल ईटिंग, उसको जो है खाने में दिक्कत है, can't remember, uh, what She ate in last 24, उसको ये पता नहीं है कि उसने लास्ट 24 घंटे में क्या खाया है। She also stated that she has had irregular menstrual period, उसको ये भी शिकायत है कि उसको जो है इरेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड आ रहे हैं द पास्ट 1 ईयर, एक साल से। She is convinced she is fat and reuses food, the nurse suspect. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये एक जो है मेंटल डिसऑर्डर है जिसको बुलिमिया नर्वोसा कहते हैं, ठीक है। बुलिमिया नर्वोसा और एनोरेक्सिया नर्वोसा दोनों मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, तो आप जो है पुरानी हमारी 19 क्लासेस जरूर देख लेना। ऐसी कंडीशन जिसमें पेशेंट कहता है कि उसको जो है भूख ही नहीं लग रही है, उसने क्या खाया है और उसका जो है इरेगुलर मेंस्ट्रुअल पीरियड आ रहा है, अनकॉन्शियस हो रही है, डिहाइड्रेटेड है, माल नरिश्ड है, तो इस कंडीशन में अपन कहते हैं बुलिमिया नर्वोसा, ठीक है। एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या होता है? एनोरेक्सिया नर्वोसा में कोई भी जो महिला है वो मोटापे के डर से जो है खाना कम खाती है या खा लेती है तो फिर जो है उसमें वॉमिट करवा देती है, लेक्सेटिव ले लेती है, इस कंडीशन को अपन कहते हैं एनोरेक्सिया नर्वोसा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ए आंसर इसका करेक्ट रहने वाला है। 60 क्वेश्चन नंबर 60, the nurses demonstrate active listening by, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नर्स जो है डेमोन्स्ट्रेट कैसे करेगी, वो एक्टिवली कोई भी पेशेंट की बात सुन रही है, ठीक है। एग्रीइंग विद क्लाइंट, क्लाइंट के साथ एग्री हो जाओ, क्लाइंट कहता है चलो अपन थोड़ा घूमने चलते हैं तो एग्री कर देती है, हाँ, ऐसा नहीं होता है, ये गलत है। Re-, रिपीटिंग एवरीथिंग क्लाइंट सेज, कोई भी चीज़ होती है वो भाई पेशेंट कहता है उसको रिपीट करती है, जैसे पेशेंट कहती है हेलो, पेशेंट कहता है हेलो तो वो नर्स हेलो कह देगी, ऐसा नहीं है, बिल्कुल रिपीट नहीं करना है। Assuming a relax posture and leaning toward the client, एक आराम वाली पोजीशन में बैठना है और पेशेंट की थोड़ा तरफ जो है थोड़ा सा झुक के बैठना है। Smiling and nodding continuously throughout the interview, patient के सामने स्माइल करते रहना पूरे इंटरव्यू में, मतलब वो सोचेगा कि यार पेशेंट सोचेगा मजाक में ले रही है क्या, ये भी गलत है। तो इसमें जो है आपको डिमॉन्स्ट्रेट कैसे करोगे एक्टिव लिसनिंग को, तो आपको जो है एक रिलैक्स पोजीशन में बैठना है और पेशेंट की तरफ थोड़ा सा आपको लीन होना है, यानी फॉरवर्ड की तरफ आगे जो है पेशेंट की तरफ थोड़ा सा झुक के बैठना है। 5 स्टार क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में छाप लेना, ठीक है। समझ में आएगा नहीं आया ये बताओ, यस या नो आंसर। तो 60 क्वेश्चन हो गए, 60 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ये बताओ मेरे को अभी पहले तो। बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर तो कितने क्वेश्चन सही हुए, 42, 58, अरे वाह 58 वाला ये बंदे तो हमारे साथ, हमारे साथ लगातार जुड़े हैं, 52, 57, 47, 21, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 61, which assessment finding would lead to the nurse to suspect that patient IV has infiltrated? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। कौन सा जो है असेसमेंट फाइंडिंग जो है वो, अ, नर्स को ये बताएगी कि उसमें जो है आईवी लाइन लगी हुई है, उसमें इनफिल्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है, इनफिल्ट्रेट हो रही है। In the past hour, uh, only five fifty M L fluid has infused, यानी कि पिछले एक घंटे में सिर्फ 50 एम एल फ्लूइड जो है वो, अ, इन्फ्यूज हुआ है, इसका मतलब क्या इन्फिल्ट्रेशन है। Insertion site is red hot and swollen, यानी कि जो इंसर्शन साइट है जहाँ पर आपने आईवी लाइन लगा रखी है वहाँ पर जो है, अ, रेड हो गई है, हॉट हो गई है। एक हॉट होता है, एक कोल्ड होता है। कोल्ड उसमें होता है फ्लेबाइटिस में, और हॉट जो होता है आपके होता है ये हो जाता है इन्फिल्ट्रेशन, ठीक है, या स्वेलन है वहाँ पर। द पेशेंट टेम्परेचर है राइज 38.3 degree centigrade, the site is pale cool swollen, ये जो आपके फ्लेबाइटिस के है, फ्लेबाइटिस, ठीक है।
तो ये चीज़ें हैं आपको याद रखनी। ये तो सीधा गलत हो गया, ये कोई वहाँ पर आईवी लाइन से कोई किसी का टेम्परेचर थोड़े बढ़ता है और पचास एम एल ज़्यादा मतलब क्या है, पचास एम एल तो हो सकता है कि ट्वेंटी फाइव एम एल जाए, अपन ने उसको इन्फ्यूजन की जो रेट है उसको कम कर रखा है, लेकिन इंसर्शन साइड जो है रेड है, हॉट है, स्वेलन है, तो इस कंडीशन को अपन कहेंगे कि हाँ वहाँ पर जो है, अ, इनफिल्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है। करेक्ट आंसर इज बी, सभी के एकदम करेक्ट आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। ऐसे ही अपने आप को कॉन्फिडेंट करते रहे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हमेशा दो बजे क्लास होती है, आप जरूर जुड़े। ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल सभी भर्तियों की न्यूज़ भी यहाँ पर आपको मिलती रहती है। What type of authority regulate the practice of nursing, बहुत ही बढ़िया फाइव स्टार क्वेश्चन है। इनमें से जो है कौन सी अथॉरिटी है जो कि, अ, प्रैक्टिस है नर्सिंग की उसको जो है रेगुलेट करती है। International standard and codes, federal guideline and regulation, state nurse practice act या इंस्टीट्यूशनल पॉलिसी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन। स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में लिख लेना एक बार। सारे लोग जितने भी जुड़े लाइक करते हुए इसका आंसर दो फटाफट से, पता चलेगा कि हाँ आपको कितना नॉलेज है। What type of authority regulate the practice of nursing, nursing की प्रैक्टिस को जो है कौन सी बॉडी है, अथॉरिटी है, वो रेगुलेट करती है। स्टेट नर्सेज एक्ट जो है करेक्ट आंसर सी रहने वाला है। स्टेट नर्सेज एक्ट जो है वो रेगुलेट करते हैं नर्सिंग प्रैक्टिस को। Question number sixty three, which of the following not a feature of HELLP syndrome. ये तो भाई फाइव स्टार क्वेश्चन है, ठीक है। ये जो आपके प्रेगनेंसी से रिलेटेड जितने भी सिंड्रोम है उससे HELLP syndrome, H E E L P, H E का मतलब होता है हीमोलाइसिस, यहाँ पर जो है दूसरे का मतलब है आपके हीमोलाइसिस यानी कि हीमोलाइटिक एनीमिया, ये तो होता ही है। यहाँ पर जो है लीवर एंजाइम बढ़ा होता है, लीवर एंजाइम हेल्प, ठीक है, तो ये भी होता है। इसके अलावा जो है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया ये भी होता है, लेकिन कहीं पर भी इओसिनोफिलिया होने के जो है वो नहीं होता है। तो इसका सही आंसर है इओसिनोफिलिया नहीं होता इसमें, करेक्ट आंसर आना चाहिए सभी के बी बी बी, ठीक है। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया होता है, रेज लीवर एंजाइम यानी कि बढ़ा हुआ लीवर एंजाइम हो सकता है, या हेमोलाइटिक एनीमिया या हेमोलाइसिस हो सकता है, ठीक है, हेल्प सिंड्रोम है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमारी टीम ने आपके लिए जो है ये लाए हैं, ठीक है। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, मतलब सेवन स्टार लगा के आप अपनी कॉपी में लिख लेना इसको, ठीक है। A 29 year old primigravida comes to the obstetrician for the perinatal prenatal visit, ठीक है। एक उनतीस साल की प्रीमिग्रेविडा महिला है, वो ऑब्स्टेट्रिशियन के बारे में डॉक्टर के पास आती है प्रीनेटल विजिट के लिए। She is known to H I V positive, वो एच आई वी पॉजिटिव है। शी आल्सो हैज अस्थमा, उसमें अस्थमा भी है। फॉर शी यूजेज इनहेलर, इसके लिए वो इनहेलर का यूज भी कर रही है। She has no known drug allergies, extensive counselling is given to her regarding vertical transmission of H I V, उसमें जो है कहीं कोई ड्रग की जो है एलर्जी नहीं है। वो जो है given her regarding vertical transmission H I V to her baby, यानी वर्टिकल ट्रांसमिशन को रोकने के लिए दवाइयाँ ले रही है। It is recommended to her that she take anti retroviral drug, ठीक है। वो कहता जो है डॉक्टर कहता है उसको कि आप ए आर टी यानी एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी लो, क्योंकि एच आई वी एक रिट्रोवायरस है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट याद रखना, एच आई वी जो है एक प्रकार का रिट्रोवायरस होता है। फिर जो है डॉक्टर क्या कहता है ये देखिए आप, और यहाँ पर जो है have pregnancy decrease vertical transmission, it is also recommended her that she has schedule caesarean section, यानी उसको ये भी कहा दिया गया है कि उसके लिए जो है आपको सिजेरियन करवाना होगा, एल एस सी एस करवाना होगा, ठीक है। एल एस सी एस करवाओ आप, क्यों करवाना वो भी बताऊंगा मैं। After consideration of these option the patient choose not to take anti retroviral therapy. वो जो है कहती है कि मैं तो कोई दवाई लूँगी नहीं, ए आर टी नहीं लूँगी, और वो कहती है कि मैं मुझे कोई सिजेरियन नहीं करा, ऑपरेशन जो मुझे डर लगता है, मुझे वेजाइनल डिलीवरी करवानी। Which of the following represent the approximate risk of vertical transmission for this women, यानी कि यदि वो ऐसा करती है, मतलब रेट्रोवायरल थेरेपी भी नहीं लेती है और वेजाइनल डिलीवरी करवाती है, तो पेशेंट यानी कि जो आपकी माँ है, वो उसकी माँ है, बच्चे की, सॉरी उस बच्चे की माँ है, उससे जो है बच्चे में वर्टिकल ट्रांसमिशन कितने परसेंट तक चांसेस है कि एच आई वी जो है वो ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जब भी एक क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि आपको एच आई वी जो है वर्टिकल ट्रांसमिशन के सबसे ज़्यादा चांसेस कब रहते हैं, तो वो रहता है डिलीवरी के टाइम, ठीक है, यानी कि इंट्रा डिलीवरी, ठीक है। तो इसमें जो है 25% चांसेस रहेंगे, 25% सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि हाँ उसमें एच आई वी जो है उसका वो बच्चे में जा सकता है। ऐसी कंडीशन में एच आई वी मदर का जो है ब्रेस्ट मिल्क भी नहीं पिलाते हैं बच्चे को, ये भी आपको याद रखना होगा। कहीं पे एक्सप्रेस्ड ब्रेस्ट मिल्क लाया जाता है, ए बी एम लाया जाता है ब्रेस्ट बैंक से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 65, एक प्रीमी ग्रेविडा, एक प्राइमरी ग्रेविडा यानी पहली बार जो है प्रेग्नेंट वुमेन एट 37 वीक, 37 वीक है, was reported to labour room. Labour room में आती है विद सेंट्रल प्लेसेंटल प्रीविया, यानी कि उसको सेंट्रल प्लेसेंटल प्रीविया हुआ विद हैवी ब्लीडिंग हो रही है फॉर वेजाइना, ठीक है, पर वेजाइनम, वेजाइना से। द एफ एच एस यानी folic stimulating hormone was normal है the time of examination, the best management option for, यानी कि एक पेशेंट है, कोई भी लेडी है, 37 साल में प्रीमी ग्रेविडा है और वो आती कहाँ पर है, लेबर रूम में आती है, उसमें जो है सेंट्रल प्लेसेंटा प्रीविया हो रखा है और ब्लीडिंग हो रही है हैवी, ठीक है, पर वेजाइना हो रही है, फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन नॉर्मल है, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, एक्सपेक्टेंट मैनेजमेंट करेंगे, सिजेरियन सेक्शन करेंगे, इंडक्शन वेजाइनल डिलीवरी करेंगे, इंडक्शन ऑफ फोर्सेप्स डिलीवरी करेंगे। तो ये दो तो निकाल दो क्योंकि वहाँ पर सेंट्रल प्लेसेंटा प्रीविया है तो नहीं हो पाएगा, लेकिन सिजेरियन सेक्शन जो है आप उस लेडी में जो है ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो आप जो है एल एस सी एस करेंगे, ठीक है, लोअर सेगमेंट सिजेरियन सेक्शन, ठीक है, एल एस सी एस इंपॉर्टेंट है। अगला question 66, the first consideration in the treatment of placental abruption. शानदार क्वेश्चन है। किसी भी आ, महिला में जो है प्लेसेंटा एब्रप्शन हो गया है, एब्रप्शियो प्लेसेंटा है, तो उस कंडीशन में आप सबसे पहले क्या करेंगे, पहला ट्रीटमेंट क्या है, इमीडिएट डिलीवरी करवाएंगे, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ फिब्रिनोजन करवाएंगे, उसको रक्त को रोकने के लिए फिब्रिनोजन देंगे क्या, amniocentesis to establish diagnosis, diagnosis के लिए जो है आप उसको एमनियोसेंटेसिस देंगे, या prompt restoration of an effective circulation, यानी कि डिलीवरी से पहले जो है आपको इफेक्टिव सर्कुलेशन के लिए आईवी फ्लूइड देना होता है। इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 5 स्टार स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कॉपी में लिख लेना। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन जो है prompt restoration of an effective circulation with IV fluid, IV fluid तो आपको स्टार्ट करना, उसके बाद में डिलीवरी करवानी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यदि आप डिलीवरी में उसको तैयार करोगे तब तक उसकी ब्लीडिंग ज़्यादा होगी तो डिहाइड्रेशन या फिर जो है वहाँ पर एनीमिया हो सकता है, ठीक है, और हाइपोवोलेमिक शॉक भी हो सकता है। अगला क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, Question number sixty seven, a case of thirty five week pregnancy, पैंतीस वीक की जो है प्रेगनेंसी विद पॉलीहाइड्रोएमनियोस हो रखा है, यानी कि वहाँ पर जो है एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा, मार्क्ड रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है बच्चे में, ठीक है, यानी कि जो है पॉलीहाइड्रोएमनियोस के कारण बच्चा जो है फीटल डिस्ट्रेस में चला गया है, वहाँ पर जो है उसको मार्क्ड रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होने के चांसेस है, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे? आईवी फ्रूसेमाइड देंगे क्या? आईवी फ्रूसेमाइड उसमें जो है एमनियोटिक सैक में काम नहीं करेगा, सेलाइन इन्फ्यूजन भी नहीं देना आपको, एमनियोसेंटेसिस या जो है ए आर एम, इसमें से जो है आपको करना होगा, कौन सा करना है वो बताइएगा फटाफट से, जितने भी आंसर दे रहे बिल्कुल। तो इसमें जो है अपन एमनियोसेंटेसिस करेंगे, एमनियोटिक फ्लूइड को कम करेंगे, ठीक है, वहाँ पर। अगला question, question number sixty eight, which of the following commonly seen in the foetus with congenital CMV यानी साइटोमेगालोवायरस का इन्फेक्शन हो रखा है, तो उसमें सबसे ज़्यादा क्या दिखाया जाएगा? कोलाइटिस, माइकोगार्ड मायोकार्डाइटिस, ब्लड डिस्कैरियसिस या पल्मोनरी सिस्ट। बहुत अच्छा क्वेश्चन, फाइव स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लेना और लास्ट में अपनी कॉपी में छाप लेना। जितने भी साथी जुड़े एक बार लाइक कर दो यार, क्या दिक्कत है, लाइक कर लो ना सारे लोग, लाइक और शेयर कर दो। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो, Facebook page PJ LAKSHYA CLASSES follow करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर फेसबुक पे जाएं PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन करें। पूरा पेपर पाने के लिए आप telegram channel PJ LAKSHYA CLASSES को जरूर ज्वाइन करें, टेलीग्राम पे जाएं PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन कर लें। साथ ही जो भी नए हैं वो सब्सक्राइब अवश्य कर लेना, जहां पर आपको ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल की सभी भर्तियों की अपडेट के साथ साथ फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करवाएं, ऐसा कहीं भी नहीं मिलेगा और कहीं, ठीक है। तो जो है सी एम सी एम वी का जो बच्चा है यानी कंजेनाइटल साइटोमेगालोवायरस इन्फेक्शन के साथ बच्चा पैदा हुआ तो उसमें कोलाइटिस होने के ज़्यादा चांसेज है। फाइव स्टार क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लेना, कोलाइटिस होता है, ठीक है, हमेशा कोलाइटिस के रिस्क पे रहता है। Question number sixty nine, the paracervical block is associated with danger of, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पैरासर्वाइकल ब्लॉक बना है तो कौन सा डेंजर को जो है आपके दर्शाता है? Inhibition of labour, fetal bradycardia, increase blood loss या एटोनी ऑफ यूट्रस। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पैरासर्वाइकल ब्लॉक जो होता है, पैरासर्वाइकल ब्लॉक वो किसके जो है एसोसिएट होता है, किस डेंजर के साथ? बिल्कुल एबीसीडी में से सारे लोग आंसर तो यार क्या बाकी लोग कहाँ गए? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। क्या वो लेबर को रोकेगा? नहीं। फीटल ब्रेडिकार्डिया करवाएगा hundred percent, increase blood loss ये नहीं है, एटोनी ऑफ यूट्रस ये भी नहीं है। तो fetal bradycardia is correct answer, B answer is correct, ठीक है। सारे लोग एक बार एक मुश्त होकर बी आंसर लिख दो फटाफट से, fetal bradycardia. Question number seventy, third degree perineal tear is involvement of, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। सेवेंटी क्वेश्चन है, थर्ड डिग्री पेरिनियल टीयर होता है उसमें क्या इन्वॉल्व होता है? तो पेरिनियल टीयर जितने भी होते हैं उनके सभी के मैं आपको first degree, second degree, third degree ये सारे जो है आपको आगे पढ़ाए जाएंगे। ये क्लासेज जो है अब हमेशा दो बजे होती है और एग्जाम तक चलेगी, चाहे कोई भी एग्जाम की आप तैयारी करो उस तक चलेगी, ठीक है। जैसे अभी बी एच यू का एग्जाम नज़दीक है तो अपन B H U E S I C पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, जैसे बी एच यू हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम पर ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। तो बहुत बढ़िया। जब भी थर्ड डिग्री जो है पेरिनियल टीयर होता है तो एनल इंस्पेक्टर जो होता है वो भी इन्वॉल्वमेंट हो जाता है। तो करेक्ट आंसर डी है, सभी के एकदम करेक्ट आंसर आया, ठीक है। अब बताइए कि सत्तर में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, फटाफट से, थक गए क्या? सत्तर में से कितने क्वेश्चन सही हुए बताओ। बहुत बढ़िया, सभी लोग कमेंट करो तभी मजा आएगा। बहुत बढ़िया।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कुछ लोग हमारे मेंबरशिप वाले भी लग रहे हैं, ज्वाइन वाले, तो आप सारे लोग ज्वाइन कर लो। अ, अभी जब आप यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो ना, पास में हमारे YouTube channel PJ LAKSHYA CLASSES पास में एक ज्वाइन वाला बटन आ रहा है, ज्वाइन, उसको क्लिक करके दबा दो। मात्र उनतीस रुपये में आप पर मंथ मेंबरशिप ले सकते हैं, पर प्रत्येक मंथ प्राइम मेंबरशिप, आप प्राइम मेंबर रहेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप तक शेयर करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए अगला question, question number seventy one. As a nurse you teach, you teacher client who has had surgery to increase the nutrient to help with tissue repair. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक पेशेंट है, उसमें आप जो है सर्जरी कर रहे हैं तो उसको कौन सा न्यूट्रिएंट लेने को कहेंगे जिससे कि उसका जो है टिश्यू रिपेयर ज़्यादा जल्दी होंगे, वुंड हीलिंग या फिर जो आप, अ, स्टिचिंग की है वो जल्दी भर जाएगा, ठीक है। तो fat, protein, vitamin and carbohydrate, कौन सा आंसर सही है फटाफट बताइए। फैट कोई भी टिश्यू रिपेयर नहीं करती है, ना ही विटामिन करती है, ना ही कार्बोहाइड्रेट करता है। प्रोटीन जो है टिश्यू रिपेयर कर, करता है, हंड्रेड परसेंट करता है, श्योर है, तो प्रोटीन ज़्यादा लेने को कहेंगे, ठीक है। अगला question, question number seventy two, during the orientation phase of the helping relationship the nurse might do which of the following. यानी कि ओरिएंटेशन फेज होती है, रिलेशनशिप आप बना रहे हैं उस टाइम, तो नर्स को जो है, अ, नर्स को क्या करना चाहिए। Discuss the card and flowers in the room, यानी कि वहाँ पर जो है, अ, डिस्कस करेंगे card and flower in room, review the client history to identify possible health concern, work together with the client to establish goal, use therapeutic communication to manage the client's confusion. बहुत अच्छा क्वेश्चन, सेवेंटी सेकंड क्वेश्चन है। तो सारे लोग, मुझे लग रहा है कि आज की क्लास थोड़ी लंबी होगी, सारे लोग थक गए हैं, तो अपन ने जो है आज के दिन बेहतर क्वेश्चन डील कर लिए। अट्ठाईस क्वेश्चन कल की दो बजे की क्लास में कर लेंगे, वो भी एज ए टेस्ट रख लेंगे, कोई बात नहीं, सौ में से आपका स्कोर अपन कल साझा कर लेंगे। आज जो है बहत्तर क्वेश्चन है, बहत्तर क्वेश्चन जो है सेवेंटी सेकंड क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको देना होगा कमेंट बॉक्स में, सारे लोग आंसर देना। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताना, आपके बेहतर में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं ये भी हमें बताना। इसके अलावा कल दो बजे जरूर जुड़ना। उससे पहले ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल में जो भी भर्ती आएंगी, हमारे पास बहुत सारी पीडीएफ पड़ी है। जी एम सी की कल हमने एक, अ, भर्ती का वीडियो डाल दिया, वो भी आप देख लेना। ग्यारह सौ के आसपास की पोस्ट, ग्यारह सौ बानवे, बारह सौ के आसपास की पोस्ट है, वो भी आप जरूर देख लेना। तो उससे पहले ऑल इंडिया की नर्सिंग पैरामेडिकल जो भी भर्तियां आएगी और कल जो है आपकी राजस्थान सी एच ओ की आंसर की भी आएगी, तो वो भी हम डाल देंगे यूट्यूब चैनल पर। आप लगातार जुड़े रहें, कल दो बजे की क्लास में जरूर जुड़ना। अट्ठाईस क्वेश्चन जो बचे हैं इस पेपर के, हमारी टीम को विशेष thank you कि आज क्या शानदार पेपर लेके आई यार, बहुत ही उम्मीदों के मुताबिक जो है आपके पेपर है। तो आप सारे लोग जो है, अ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर करना। एक हज़ार लाइक कल तक आते हैं तो कल की क्लास जो अट्ठाईस क्वेश्चन होंगे और प्लस और क्वेश्चन भी लेंगे, तो वो बहुत जोश के साथ और बहुत उम्दा क्वेश्चन लाएंगे। बस आप सेवेंटी टू में से आपके स्कोर आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कर दो, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही ऑल इंडिया की नर्सिंग और पैरामेडिकल सभी भर्तियों की न्यूज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। मिलते हैं कल दो बजे। उससे पहले, अ, राजस्थान सी एच ओ की आंसर की और विभिन्न प्रकार के एग्जाम की न्यूज़ की वीडियो भी आपको मिलते रहेंगे, जो कि PJ LAKSHYA CLASSES Facebook page पर भी मिलेंगे। तो आप Facebook page PJ LAKSHYA CLASSES पर हमें जरूर फॉलो करें।
लिंक मैं फेसबुक पेज का वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं, या फिर जो है फेसबुक पेज पर जाएँ, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके हमें ज्वाइन कर लीजिएगा, जो फॉलो कर लीजिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल को आप जरूर ज्वाइन करें, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में, या फिर टेलीग्राम पे जाएं, PJ LAKSHYA CLASSES सर्च करके ज्वाइन। एक शानदार वाला कमेंट आज की क्लास के बारे में आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कैसी लगी क्लास। मिलते हैं कल दो बजे नई क्लास के साथ, उससे पहले कई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।